जहां से हम इनको मदद कर पाएं, हम दो आदमी को अगर मतलब अपने आप में सुभार पाएं, और आज की इत समा के बार, अगर एक सिंग आदमी इंसे इंस्पिरेशन ले पाया, तो हम ये मानते हैं कि एंपरर तावर ने, हमने जो आपको नियोता दिया था, वो हमारा नियो सिर्फ हंदामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिस है कि ये सुरत बदलनी चाहिए, मेरे सीने में न सही है, तिरे सीने में सही, मेरे सीने में न सही, तिरे सीने में सही, वो कहीं प्यार, लेकि आज़ा दियों ये आज़ा चलनी चाहिए, आज़ा दियों ये आज़ वो है क्लोलाइशन में आज हमारा भारत और आने वाला भारत का कल कैसा होगा उससे ये बोलेगे उससे पहले मैं थोड़ा सा मत्लब भावर गुजाइश्था होगा आपसे मैं स्वामी हिलेकानंद गुरूपुल के चैर्में स्वें वहिंस्वाइश्था पढ़ियाजी को घरंटी करता हूं कि वो आए और आज का मौका एकदम आपके लिए अप्रोप्रियेट है आप आए और आप भी का स्वागत करें शाब जैसे तबह में आप में से कही लोगों को शायद याद होगा कि मैंने कुछ ऐसी बाते कही थी जो उस समय आपको अटपटी लगी होंगी लेकिन आज भू देश के सामने सच्चाई के रोट में है उदारिन के लिए मैंने वापी की जन सवा में दस साल पहले कहा था कि कुछ भी हो जाए डॉक्टर मनमोहन सिंग इस देश के पुरधान मंतरी बनेंगे और आज आपकी आठों के सामने है जिस समय मैंने ये बात कही थी 1998 का साल था मनमोहन सिंग के बारे में बस इतना था कि वो वित्यमंतरी पद से नीचे आ चुके थे और नरसिमाराओ की सरकार जा चुकी थी अटल बिहारी वाजकेजी की सकार काम करना शुरू कर रही थी तो किसी को अंदाजा नहीं था कि मनमोहन सिंग वित्यमंतरी रहकर फिर प्रदान मंतरी बनेगे मैंने जिस आधार पर ये कहा था वो एक दस्तावेज था जो मेरे लैप्टॉप में अभी भी पड़ा है भारत सरकार को विश्यु बैंक का एक पत्र आया था वो पत्र में यही लिखा गया था कि भारत देश में वर्ड बैंक की नीतियों को चलाने के लिए कुछ ऐसे लोगों की जरूरत है जो मनमोहन सिंग जैसे हो जो वर्ड बैंक के हर आदेश का भारत में कानून बना कर करियान बैंक कर सके तो इसके लिए उनको वित्यमंत्री बनाये गया था और बाद में उनी को प्रधान मंत्री बनाये गया आपको मानने शिल्मती सोनिया गांधी ने मनमोहन सिंगी के लिए रास्ता छोड़ा था और वो सब कहानिया आप जानते हैं एक बार दूसरी बात मेंने इसी वापी की सभा में कही थी कि पेप्सी कोला और कोका कोला जहर है और टॉइलेट क्लीनर है आज सारा हिंदुस्तान ये बात जानता है कि पेप्सी कोल जहर है और टॉइलेट क्लीनर है क्योंकि भारत की आठ प्रियोग शाडायों ने ये सिद्ध कर दिया कि प्रैफसी कोग जेहर है और टौलेट पीनर है और जो 1998 में में बोल कर गया था वो भारत की संसत में बोला गया कि इसको बंद कर देना चाहिए तो संसर्थी केंटी ने प्रेप्सी कोग को बाइन किया, राज्ये सभा लोक सभा में और भारत के कल बुक्षे मंतरियों ने कॉलेज़स की केंटी को बाइन किया है और हवाई जहाज़ाओं वी मिलना कम हो रहा है, राजधानी एक्सब्रेस में बंद वाए 1998 में पेपसी कोग की एक साल की विक्तरी थी 700 करोड बोतर आज पेपसी कोग की एक साल की विक्तरी 50 करोड बोतर भी गई गई तो पूरे देश की जुवान पर छा गया आप तो बच्चे बच्चे कहते हैं घंडा बत्लब टॉलेक्टी और कुछ बाते में कह गया था अब उनको रिपीट जादा नहीं करना चाहता क्योंकि समय बहुत जादा हो जाएगा मैं आज आपको ऐसी एक नई बात कहने आया हूँ जो अगरे तीन साल बात आपको होती हुई दिखाई देगी आज मैं कह रहा हूँ तीन साल बात आप उसे होता हुआ देखेगे क्यों भी दस साल पहले कहा था वो पिछले दस साल में होता हुआ आपने देखा मैं कुछ दस्तावेज आपको दिखाने के लिए लाया यह जो लेट्टॉप है और LCD प्रोजेक्टर है सामने जो स्क्रीन है इस पर आप कुछ डॉकुमेंट्स देखेंगे और यह डॉकुमेंट्स हैं अमेरिका के बारे स्वामी विवेका निर्जी का व्याख्यान सुना यह व्याख्यान शिकागो में हुआ था 11 सितमर सन 1830 को आज से 108 साल पहले स्वामी विवेका निर्जी शिकागो गए थे और वहां की धर्ब संसत में जो कुछ उन्होंने बोल दिया वो अमेरिका के लिए एक तरह से धमाके जैसा था ऐसा लगता था कि स्वामी जी ने कोई बं फोर दिया वहां की अमेरिका के सारे प्रोफेसर फिलोसफी के उनके धर्म गुरू सब परिशान हो गए थे और स्वामी जी के पीछे अमेरिका के लोग इतने पागलों की तरह से पढ़ गए थे कि अमेरिका गए थे वो यह कुछ कोई इंसिडेंट है स्वामी जी ने 11 सितंबर 1830 को एक धमाका अमेरिका में किया था भारत की तरफ से इसी अमेरिका में 11 सितंबर 2001 को एक और धमाका हुआ था जिसमें अमेरिका के दो टौवर टूटे थे यह दोनों टौवर टूटे आप सबने देखा मैंने भी देखा जिस दिन यह टौवर टूटे थे मैं उस दिन मीडिया के साथ बात करता था तो अख़वार वालों ने मुझसे पूछा था कि राजी वाई आपका क्या मानना है यह अमेरिका में दो टौवर टूट गए घट पना एक अलग बात है तोड़ना विल्कुल अलग बात है तो उनोंका किसने तोड़े है उसमा में लादम में तो भैना mis amigos की ओड़ टौवर टौड पाए अगे इसकी उकात होती तो अवेरिका से चुपते हुए पहीं कोफाओं में कंदराओं में नहीं रह रहा होता उस आर दुनिया के सामने ताज ठोक के खड़ा होता तो फिर एक पत्रकार है इंडियन एक्सप्रेस के जो नागपूर के करस्पंटेंट है ब्यूरो चीफ है उन्होंने का आप किस के बारे मैं कहना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि ये दोनों टौबर जॉर्ज बुशने ही तुड करता है किने लगे कोई प्रूफ कोई डॉकुमेंट मैंने का प्रूफ और डॉकुमेंट अभी नहीं है क्योंकि सबेरे टावर टूटे हैं और शाम को आप बात कर रहे हैं थोड़ा मुझे समय दे दो तो मैं वो भी आपके सामने प्रस्तुत कर दूँगा तो कोई आधार पता दीजिए जिससे आप यह सोच रहे हैं तो मैंने का मेरे पास इंप फुराना डॉकुमेंट है वह दिखा देता हूं है कि वह उनीस सो इकतालीस का एक डॉकुमेंट है और उनीस सो इकतालीस में आप जानते विश्यूद चल रहा था सेकिंड वर्ड वार चल रहा है जो 1949 से शुरू हुआ है और 1941 में अमेरिका के पल हारवर नाम के एक पानी के जहाज के अड़े पर हारवर मने पानी के जहाज का ड़ा तो अमेरिका के पल नाम के पानी के जहाज के अड़े पर जापान में बम गिराई थे सारी दुनिया जानती है लेकिन वो बम 1950 में जाकर पता चला कि दो अमरीकी पाइलटों ने गिराई थे जापान का नाम लगाया था वो बम अमेरिका ने ही गिराई थे अमेरिका के ऊपर और जापान का नाम लगा दिया क्यों लगा दिया क्योंकि 41 के युगद में जिस समय की ये घटना है उस समय जापान हावी था क्योंकि आप जानते हैं जर्मनी और जापान दोनों एक दूसरे के साथ में थे और बृतेन और दूसरे देश रशिया वगेरा ये एक तरफ थे एक मित्र देश नहें दूसरे शतिर देश नहें, तो जापन और जर्मनी ऐसा लग रहा था कि यूजीट जाएंगे, और जर्मनी इतनी ताकत से मदब कर रहा था, कि डर ये पैदा हो गया था, कि हिटलर साइख दुनिया का राजा बन जाएगा, तो हिटलर को दुनिया का राजा बनने से रोकना है और जापान को तोड़ना है इसके लिए अमेरिका ने जापान पर एटम बम गिराने की योजना बनाई थी लेकिन वो एटम बम जापान पर गिराये जाएं तो उसके लिए कोई तो आधार होना चाहिए दुनिया को बताने क खेए कि हम जापान पर बंग क्यों गिरा रहे हैं तो अमेरिका ने ये ख़वर फेला ही कि जापान ने परल हारवर पर अठेक किया है लिहादा हम जापान पर अठेक करेंगे बाली , जिसमें 9 लाक जापानी तो एक ही दिल में मर गए थे और करीब करीब 90 लाक से जादा पिछ तो पती था आइजन होवर उसने जापान के प्रधान मंत्री को एक चिट्ठी लिखी वो भी चिट्ठी की कॉपी मेरे पास है जिसमें वो यह कह रहा है कि हमें बहुत दुख है कि हमने आपके देश उपर दो एकम बम गिराए वास्तम में आपने परल हारवर पर अटेक नहीं किया था वो अटेक की योजना C.I.A. के द्वारा बनाई गई और क्रियानवेद की गई थी लेकिन हम मजबूर थे आपको जर्मनी से दूर करना चाहते थ इसलिए आपको तोड़ना हमारे लिए आवश्क हो गया था तो हमने बहाना बनाया था कि परल हारवर पर अटेक जापान ने किया है इसलिए अमेरिका जापान पर अटेक करे ला वास्तम में आपने परल हारवर पर अटेक नहीं किया था दुनिया को हमने जो से बम गिराते हुए वो फोटोग्रैफ में जापान के दो नागरिकों को पाइलेट की सीट पर बान कर बिठाया हुआ था साथ में अमेरिकन्स बैठे हुए थे और दुनिया को चिठी और फोटो दिखाएगे कि देखो ये जापानी है जो बम गिरा रहे वास्तम में वो अमेरिकन्स में गिराए थे इसमें आपके देश का बहुत लुकसान हुआ है हम आपके लुकसान की भरपाई कर चुके हैं हम आपको मदद दे चुके हैं आगे भी देते रहेंगे लेकिन अब मैं ऐसा लगता है कि आपसे हम माफी मांग ले छमा मांग ले आग प्रपया हमें उसके लिए माफ करेंगा तो कब गिरेगा और ऐसे गिरेगा तो कब गिरेगा अगर प्लेन की स्पीड वायू में द्वनी की स्पीड से जादा है अवाज की जो गती है ना हवा में साउंड स्पीड अगर प्लेन की स्पीड साउंड की स्पीड से जादा है तो उसी दिशा में गिरेगा जिधर से प्लेन आया ऐसे करके देगा अगर प्लेन इदर से आया और एगर प्लेन की स्वेड हमा में साउन की स्वेड से कम है तो प्लेन से नीचे और सेकंड मैंने टाइंग कैलकुलेट किया क्योंकि वीडियो मैंने मंगा रखा वो मैं आपको भी दिखाऊंगा सी एलन की जो लाइबरेली है उससे मैंने वीडियो मंगाया टावर के गिरने का एक्जेक्ट नौर्थ टावर आठ दशमलब चार सेकंड में गिर गया एट पॉइंट फॉर सेकंड में पूरा डडडडडडडडड गिरता चला जैसे रेट का महल आठ दशमलब चार सेकंड में 110 मनजिल का टावर कब गिर सकता है जब उस टावर को अंदर से बलास्ट किया जाए किसी बंब के द्वारा और वो बंब एक नहों टावर के हर मनजिल पर बंब लगाया गया हो और सारे बंब एक साथ बलास्ट करें तो 8.4 सेकंड में 110 मंजल का टॉवर गिरेगा एक मंजल की सामन उचाई आप मालें 10 सुट 10 सुट का मालें 3 मीटर तो 3 मीटर की एक उचाई है एक मंजल की तो 110 मंजल की और 110 मंजल में 3 का गुणा करें 330 मीटर उचाई का कोई की टॉवर गिराना हो तो कितने force का bum चाहिए और कितना उसमें RDX लगेगा वो सब calculation मैंने लगाया तो पता चला कि कम से कम 440 bum होने चाहिए तब जाकर वो 8.4 सेकंड में गिरेगा और वो 440 bum हर floor पर 4 bum होने चाहिए और उनका connection किसी mother bum के साथ होना चाहिए mother bum blast होते ही 440 bum एक साथ blast होने चाहिए तो 8.4 सेकंड exit time निकलता है पूरा tower जमीन पे आ जाए तो यह जो pen और tailor थे इन्होंने कहा कि हम आपके calculation को cross verify करें मैंने का yes करो तो उन्होंने का physics लेए किसी professor को मदद ले मैंने का लो physics के जिन for calculations के आधार पर यह calculation किया है वो मैंने बेस दिये वो बिचारे दोनों पत्रकार साड़े तीन साल लगे रहे साड़े तीन साल के बाद उनको सौ से जादा physics professors ने कहा कि these are the best and correct calculations यह 8.4 सेकंड में 330 मीटर की tower को गिराना पड़े तो इतना RDX चाहिए इतना gluten चाहिए ने जो RDX के साथ mix करने वाला chemical है वो चाहिए और 440 बम अगर होंगे तो यह हो जाएगा तो मैंने का आप मिस्टर पेन और टेलर ठाप इस angle से देखेंगे इस पूरे episode को तो ने का लगता तो ऐसा ही है लेकिन सबूत नहीं है मैंने का सबूत भी मिल जाएगा कोशिश चरिये बिचारे दोनों कोशिश करते नहीं करते रहे कोशिश करते करते उनके हाथ में कुछ 50 से जादा सबूत आए उनोंने मेरे पास भेजे वो मैं आपको दिखाने के लिए लाया वो सबूत आप देखेंगे तो आपको तुरन समझ में आ जाएगा कि प्लेन के क्रेश में कावर नहीं तूटा प्लेन का टककर ही नहीं हुआ कावर में तो आप बोलेंगे हमने तो देखा प्लेन आया और उसमें घुज गया हमने तो देखा वो सिनेमा की ट्रिक फोटोग्रेफी है जिसमें आपने प्लेन को घुज से हुए देखा रियलिटी में क्या हुआ है वो अभी आप यहां देखे हिए प्लेन आया तौबर के नस्दीक और ऐसे डाइम लगाके निकल गया उस प्लेन को चलाने वाला जो पाइलेट आफीसर था आपका काम क्या है तो उसने का फाइटर आपका काम है युद्ध का अभ्यास उन्होंने का हमारा डृम था कितने घंटे का तीन घंटे का डृम सुबह 6-9 तर तो सुबह 6-9 बजए आम जब ड्रिन कर रहे थे तो आपके साथ और कितने प्लेन ते तो उसने का कि 182 प्लेन थे, पूरे अमेरिका में ड्रिल पर थे हम, मेरा प्लेन नियोर्क सेंट के ऊपर था, तो आपको क्या कहा गया, तो अचानक से एक आदेश आया, 8.35 के आसपास, कि अपने प्लेन को ट्विन टॉवर्स की तरफ मोड़ो, दूसरा आदेश आया, कि टॉ प्लेन लेके गया, क्वेवर के नसदी में, ऐसे करके टाइप करके निकाल ले गया, बस इतना मैंने किया, तो फिर ये टॉवर कैसे गिरी, तो उसने का टॉवर्स मैंने पहले ही किरते हुए देखी, जब मैं प्लेन लेके जा रहा है, तो कैसे देखी आपने, तो वो कहता ह कि मुझे कुछ आग का गोला दिखाई दिया अंदाजा वो बोलता है कि शायद 94 या 95 फ्लोर पर मैंने देखा एक बम ब्लास्थ हुआ है उससे बाद वो टॉमर ने कितना शुरू कि आज ये पाइलेट आफिसर जोर्ज बुश के लिए खत्रा बन दिया तो अमेरिका छोड़ कर अभी फ्रांस में रह रहा उसने गाजने तेक शरण ली हुई क्योंकि अमेरिका ज़र्गार उसको मरवा दे थे फिर उस फाइलेट आफिसर के बाद एक गूसरा आफिसर जो अमेरिकन एक डिपार्टमेंट होता है फायर डिपार्ट में, जैसे हमारे हैं होते हैं न दमकल विभाद, ऐसे ही अमेरिका में भी फायर डिपार्ट में, उनके सबसे बड़े ओफिसर को पूछा गया कि आपको आदेश मिला कब, ति टावर के पास जाना है और आपका काम करना है, तो उनका हमको आदेश मिला पौन जमीन पर फेटा, क्यों तौबर गिर चुकी थी, जमीन पर पानी फेटा, तो आपने तो कच्रा उठाया, हाँ उठाया, उस कच्रे में आपको प्लेइन का मेटीरिय मिला, तो उनका कोई मेटीरियल नहीं मिला, अब ये हैराल करने वाले बाए, आज आनते हैं हवाई जहां जलने हैं, जलने के बाद वो मेटीरियल अगर मेल्ट करेगा, तो कच्रे में मिलना चाहिए कि नहीं, तो फायर आफीसर कहता, कच्रे में ऐसा कोई मेटल नहीं मिला, जो प्लेइन का था, तो क्या मिला, तो कॉंक्रीट मिला, वो कॉंक्रीट कहा गया, तब उसने का हमने सब भारत देश को बेच दिया अभी इंट्रेस्टिंग बात सुनू भारत देश को बेच दिया किस ने खरीदा भारत में तो वो कहते हैं पंजाब के कुछ व्यापारियों खरीदा क्या कि उस कातोलन का इसमें से जो मेंटेड आइरन था वो पंजाबी लोगों ने लिकाल कर उसकी साइकल बना बना कर बेच किया तो मैं पंजाब में है उन लोगों के पास गया जिनों ने अमेरिका से ये कच्छरा खरीद कर लाए और ऐसे दो लोगों ने मुझे कच्छरा दिया कि देव को हम जो लाए हैं वो ये है मैं वो कच्रा लेके IIT की लेबरेटरी में गया दिल्मी और मद्रास दोनों जगे और लेबरेटरी में जो बहुत एक्सपर्ट लोग है उनको मैंने का इस कच्रे को टेस्ट करना है इसमें कहा गया है कि प्लेन हिट किया है इट है जो टावर में बनाने में इस्सेमाल की गई थी इसमें प्लेन का कुछ भी नहीं है अब आपको एक इंट्रेस्टिन बात बता दू कि ये दुरगटना हुए करीब 6 साल से ज़्यादा बीट गए करेदाट अमेरिका की सरकार आज करने ब्लैक बॉक्स को बता नहीं रही है कि queremos आप जानते हां प्लेन में ब्लाक box लो टा रिकॉडर की समय कि शिचिकी बूरी करए है लेकिन ब्लैक बॉक्स उसका पातम नहीं होता Flight Data Recorder नाम का एक दूसरा instrument होता है FDR FDR और Black Box को अमेरिकन सरकार बता नहीं रही है वो गया कहां अगर प्लेन ने हिट किया तो तो वो है नहीं Black Box और FDR भी नहीं क्यों प्लेन में हिट ही नहीं किया यह तो सब बंब लास से गिराया गया तो अब एक सबसे आखरी interesting बाद आपको मालूम है Twin Towers North और सारात में से कोई अगर अमेरिका गए होंगे तो immediate आपके ध्यान में आएगा यह एक गली जैसे जाती है एक गली के एक corner पर North Tower है दूसरे corner पर South Tower है बीच में से गली और वो गली एक जगे जाके dead end है वहाँ पर 47 फ्लोर की एक building जिसका नाम था building number 7 इस building को government of America के George Bushya आदेश पर 11 सितंबर की शाम सारे तीन बजे blast करके गिराया गया और वो मैं आपको दिखाऊंगा कैसे गिराया ब्लास्ट करके उस 47 फ्लोर की building को गिराया building number 7 उसका मालिक है उसके मालिक का इंटर्व्यू लिया हमें NNA लिया पेहन और टेलर ने लिया इंटर्व्यू लेके मुझे भेजा उसको पूछा गया कि तुमारी building government of America ने गिराई हाँ गिराई तुमको कोई दुख नहीं है उसने का दुख किस बात का building का जितना पैसा था वो सरकार में मुझे दे दिया तो कितना गिया तो उसने का 7 billion dollar मुझे मिला तो building कितने की थी तो उसने का 2.01 dollar की थी 7.01 dollar मिल गया तो 5.01 dollar तुमको अमेरिका की सरकार में ज़्यादा कैसे दे दिया तो वो कहता to keep mom चुप रहने के लिए पांच एरफ डॉलर ज्यादा मिला तो का चुप रहने के लिए मिला तो बताना नहीं कि ये बिल्डिंग क्यों गिराई दे तो अब तुम क्यों बता रहे हो तो वो बहुत बुरी गाली देता वो गाली मैंने उसमें से निकाल दी है जानग भूज़ के लिए वो अवमानना या मेरे खेलाब अभूमानना के रूप में इस्नमाल वो बहुत ख़राप गाली देता है और कहता है जौर्जबुष ये है गाली के साथ कहता है जौर्जबुष ये है और मैं इसको अभी नंगा करना चाता हूँ मेरी आत्मा मुझे गवाई नहीं देती कि जॉर्ज बुश को मैं प्रोटेक्ट करूँ इसलिए मैं इसको दुनिया के सामने अपनंगा करना चाता हूँ तो उसमें इंटर्वियू दिया उस इंटर्वियू में वो कहता है कि हमारी जो बिल्डिंग थी बिल्डिंग नमबर सेवन इसमें C.I.A. का हेड आफिस था और ये C.I.A. का हेड आफिस पचास साल से चल रहा है और अमेरिका ने जितनी भी दुनिया में कुकर्म किये हैं पिछले पचास साल में उन सब के दस्तावेज इसी बिल्डिंग में रखे हुए थे और 9 सितंबर की ये 11 सितंबर की ये जो धुर घटना हो गई इसके बाद अमेरिका के ऊपर दुनिया भर का दबाओ हो पिछले पचास साल की घटनाओं के बारे में जवाब देने के लिए तो गवर्मेंट अमेरिका ने उस बिल्डिंग को ही गिरा दिया दस्तावेज ही नष्ट करा दिये ताक कोई कुछ पूछ न सके तो फिर उसको पूछा गया कि आप कहा हुआ? ये जो CIA का आफिस है अब कहा गया? तो उसने का आप दूसरी Associate में शिक्त हो गया तो अब तुम क्या करोगे तो उसने का कि मेरी बिटिंग दो अरब डॉलर की थी मुझे साथ अरब डॉलर मिल गए अब किमसे मैं बिटिंग खड़ी कर लूगा पैसा मेरे पास है लेकिन तुम अंतिमिक्षा तुमारी क्या है तो उसने का मेरी एक ही अंतिमिक्षा ये मरने से पहले इस जोर्ज बुष्ट प्यानी देकर वो कह रहा है कि इस जोर्ज बुष्ट को मैं सारी दुनिया के सामने नंगा करूं कि इसकी असली असलियत क्या है ये कितना खतरनाक आप नहीं तो उसको पूछा जया कि तुम कितना खतरनाक मानते हो जोर्ज बुश को तब वो कहता है कि मैं आपको कुछ ऐसी जानकारी देना चाहता हूं जो बहुत सेंसिटिव है और वो जानकारी आपको मिल जाए तब ही आप ये ओपन करना नहीं तो मेरा मरडर भी हो सकता तो क्या जानकारी है तब उसमें बताया कि ये नॉर्थ और साउट टावर दोनों जो थे इनकी सिक्योर्टी का जिम्मेदारी जॉर्ज बुश की फैमिली का ही था जॉर्ज बुश फैमिली की एक कंपनी चलती है अमेरिका में उसका नाम है यूनो कोल ये कंपनी के दो धंदे हैं एक तो वो तेल बेचने का काम करते हैं डीजल पैट्रोल एल्पिजी दूसरा उनका सिक्योर्टी का बहुत बड़ा बिस्लेस है जॉर्ज बुश के दो भाई है मने जॉर्ज बुश और उसका एक भाई है उसका नाम है मारविन बुश ये अपने बाप के दो बेटे हैं जॉर्ज बुश और मारविन बुश मारविन बुश चोटा है वो यूनुकोल कंपनी का CEO है चीफ एक्जिकेटिव ऑफिसर तो मारविन बुश की जिम्मेदारी पर दोनों टौबर थे नौर्थ और साउथ सिक्योर्टी की जिम्मेदारी पूरी उसकी थी तो कैसे गिल गई फिर ये कावर तो वो कहता है कि यह सी मारविन बुश ने सारे बंब लगवाने का काम किया क्योंकि उसकी सिक्योर्टी थी तो मारविन बुश यह बंब लगवाएगा तब से असली राज खोला और वो राज फिल डॉकुमेंट से भी प् इसमें उसामा बिन लादिन और जोर्ट बुश दोनों बिस्निस पार्टनर हैं दोनों बिस्निस पार्टनर हैं एक का एक्क्यूटी है 51 पचंड दूसरे की है 49 परसे जोर्ट बुश के फैमिली की तरफ से मारविन बुश इसका CEO है और उसामा बिन लादिन की फैमिली की तर और वो सौदा था। दोनों North और South त्वर के insurance नियुकु बिश्यक्त करेखिछ गुधर MA की सब्सक्राइब 2015 तूपने के बाद नुकसान जो हुआ वो जापान का हुआ अमेरिका का कुछ चुम्हाई ये है अमेरिका फिर आप बोलेंगे जी तीन हजार लोग मर गए हाँ मर गए जो तीन हजार लोग मरे उनमें एक भी अमेरिकन नहीं था सबी नौन अमेरिकन मरे हैं अमरीकी लोग क्यों नहीं मरे उस दुर्गिटा में क्योंकि अमेरिका के जो लोग उन टॉबर्स में काम करने के लिए जाते थे उन सब को उस दिल छुट्टी पर भेजा गया 11 सितंबर 2001 को और छुट्टी देने का आदेश राष्ट्रपती के घर से आया कि जितने भी वाइड अमेरिकन्स हैं और ज्यूज हैं सब को कंपल्सरी छुट्टी पर भेजना है 11 सितंबर को कोई यहां नहीं आएगा तो वो सब छुट्टी पर थे तो बाकी लोग जो मरे वो कौन थे वो हिंदुस्तानी थे पाकिस्तानी थे बंगला देशी थे जो दो टुइंट आवर्स में जाडू लगाने का काम किया करते थे पोच्छा लगाने का काम किया करते थे सफाई करने का काम किया करते थे ब्लू कॉलर्स जॉब्स में थे वो सब तो तो तीन हजार मरे वो यह मरे तब यह लेरी सिल्वर इस्ती जिसके मैं बार बार जिकर क उसको पूछा गया कि मानलो एक भी अमेरिकन मरता तो तो उसमें का जार्जि भूश की खट्या खड़ी हो जाती एक भी अमेरिकन मरता तो इतना compensations देना पड़ता कि government of America परिशान हो जाती इसलिए खूब calculation करके यह तै किया गया एक भी अमेरिकन मरना नहीं चाहिए और non-americans मरे तो कोई फ़राग नहीं पड़ता क्योंकि वो citizen नहीं है अमेरिका के और जो अमेरिका का citizen नहीं है उसके लिए compensation ज्यादा नहीं देना पड़ता जितना दो उतना ही काफी होता है जो American citizen मरे तो compensation बहुत देना पड़ता है कि George Bush मैंने आप से का उसकी company है जिसका नाम है Unicorn Company का CEO है Marvin Bush ये company का धंदा है diesel petrol LPG अब diesel petrol LPG बनाने के लिए आपको मालूम है कच्चा तेल चाहिए कच्चा तेल दुनिया में जहां जहां मिले अमेरिका उसको लेना चाहता है तो अफगानिस्तान नाम के देश में बहुत कच्चा तेल है ये बार 2001 में जनवरी के महिले में पता चले अफगानिस्तान को अब तक हम मानते हैं कि एक सूखा परदेश है लेकिन सेटलाइट में बताया है कि उसी जमीन के नीचे बहुत तेल चुपा हुआ है और बहुत गैस है तो जैसे ये पता चला कि अफगानिस्तान में गैस और तेल का भंडार है उसी दिन से अफगानिस्तान की नजर लगी अफगानिस्तान पर कि ये अफगानिस्तान तो हमारे कबजे में होना चाहिए क्योंकि जो भी गैस निकलेगी और तेल निकलेगा वो अमेरिका का होना चाहिए अब अफ़िस्तान अमेरिका का कब हो सकता है जब अमेरिका का अफगानिस्तान पर कब जा हो और अफगानिस्तान पर अमेरिका का कब्जा कम हो सकता है ये तब ही हो सकता है जब अमेरिका वहां पर बंबारी करे और जो सरकार चल रही है उसको हटाए और अमेरिका अपनी सरकार लाए तो अफगानिस्तान पर बंब गिराना है हमला करना है उसके लिए कोई तो लेजिकिम अफगानिस्ताने के राष्ठव पती हैं जिसका नाम हामिद करजई वह यूणो कोल कंप्पनी का मैंगर है जो इस समय अमेरिका में वह अफगानिस्तान दार्च्व कर्वर शह साल यह तब तक रहेगा अफगानिस्तान में जब तक वो पाइप लाइन नहीं बिच्चे तो तेल लेके जाना है अमेरिका गैस लेके जानी है अमेरिका अब समस्या क्या आ रही है कि यह तेल और गैस की जो पाइप जाने वाले हैं अमेरिका इसके बीच में एक देश पढ़ रह है अमेरिका और इरान का तो अब अमेरिका प्लैनिंग कर रहा है कि किसी ना किसी तरीके से इरान पर हमला किया जाए और एक दिन इरान को भी ऐसे ही अफगानिस्तान जैसा बना लिया जाए और पाइप उनके अमेरिका तक पहुंच जाए और उसके बाद जो कहे कहे अमेरिका को किसी की परवा नहीं है न अगिनाइटेड नैशनसी न दुनिया की दूसरी संस्थाहों के ये है थेल अब इस थेल में एक विलेन अगया था उसको हटाना जरूरी हो गया था जिसका नाम था सद्धाम हुसे सद्धाम हुसेन को कुछ भनक लगी कि गड़बर कुछ होने जा रहे हैं तो उसने कुछ तेल बेचने वाले देशों का सम्मेलन बुलाया था आज से 6 साल पहले की बार था सम्मेलन बुलाया और उसने कहा कि यह अमेरिका बहुत खतरनाक है बदमाश है ऐसा है वैसा है मेरे साथ भूका कर चु अगले तीन साल में आपको अमेरिका ऐसे ही तूटके लिखाई देगा जैसे सो लिख सम्म कुछा मेरे शब्दों को आप लिख लेना चाहे किसी पेपर पे लिख लेना या डायरी में लिख लेना 2011 के बाद आपको अमेरिका ऐसा नहीं दिखेगा जो आज है ये बुरी तरह से गिरेगा तूटेगा इसका डॉलर जाएगा ये जमीन पर और रसातल में आएगा तो आप बोलेंगे जो हमारे भाई बहन अमेरिका में रह रह रहे हैं उनका क्या तो उनको बुला लू मैं डॉलर साथ रुपए हो गया तो वो आएंगे भी तो कुल मतलब नहीं वो जो लाएंगे वो कावेशता टुकड़ा हो जाएगा तो अभी डॉलर 40 से 38 से तो आई गया ना और इसको भारत सरकार ने टेका दे रखा इस भी 38 पर है कल टेका वापस करे तो 30 रुपए भी नहीं आज डॉलर जो रियल एक्षिंज रेट है ना इस समय में जब बात कर रहा हूं तो 30 रुपए से नीचा है भारत सरकार में मार्केट में डॉलर को पंप करके रोका हुआ उसके प्राइस को गिन में से तो भारत सरकार परेशान है तो डॉलर अगर बुरी तरह से क्रेश कि हो सकता है अमेरिका का एक अध्राज जो उनके हाथ से निकल कर दूसरी जगे चला जाएगे मुझे ऐसा लग रहा है कि जो टैक्सास है ना यह अर्जेंटीना में जा सकता है या मैक्सिको वाले इसको चीन लेंगे और तूटने की क्रिया शुरू हो जाएगी क्योंकि अम चैनीज भी है जीउस भी है मुसल्मान भी है सब तरह के लोगों ने मिलकर एक उसको होगी इसका मने होता है खिचडी देश चावल अलग नहीं डाल अलग नहीं खिचडी देश तो खिचडी देश जैसा बना रखता है यह पूरी तरह से जब इनके सामने यह व्यवस्था आए गी बैंकिन सिस्टम को लेट डॉलर की बहुत बुरी गिरावट मार्केट में भेंकर रिसेशन प्रोडक्शन लेवल बढ़े नहीं उनका और लगातार ट्रेट डेफिसिक बढ़ता जाए अमेरिका के ट्रेट डेफिसिक इस समय 1.8 प्रिलियन डॉलर है 1 प्रिलियन मे थाउजन बिलियन होता है इतना डेफिसिक हो चुका है कितने दिन करेंगे वो अपना डेफिसिक पूरा करने का काम तो अभी तो अमेरिका क्या करता है जादागिरी करके डॉलर चापता रहता है मार्केट में डालता रहता अब यह दादागिरी कंट्रोल हो रही है डवलू से हैं इस से जुड़ा हुआ नहीं है लेकिन आपको बता दो कि आज दुनिया के सब लोग अपने डॉलर को अमेरिका .....कल करो दुनिया के जिस जिस आदमी के पस डॉلर है वो कहे कि घुर्मेंट उप अमेरिका हम आपको डॉलर वापस दे रहे हैं बदले में हमको सो ना देगो. तो अमेरिका अभी भिखारी देश है. क्योंकि दुनिया में जितने डॉलर्स इसने फैला रखते हैं, ये बटोर कर वापस अमेरिका चले जाएं, तो बदले में देने के लिए उनके पास सुछने ही है, ठंधन गोपाल है. ये डेफिसिट फाइनेंसिंग की जो एकॉनमी होती है न, जो अमेरिका में पचास साल से चल रही है, वो यहीं पर आकर टूपती है और वो टूप में जा रही है. थोड़े दिन में आप देखेंगे. और वो क्यों टूटेगी? क्योंकि दुनिया भर के देशों की हाए, अमेरिका को इस समय लग रहे हैं. सारी दुनिया के देश इस समय चिला रहे हैं, कि सबसे ज़्यादा हराम खोर और बेगमान को याद्मी हैं, तो जो जोर्ज बुश है, या अमेरिका है, या वहां की कमपरिया हैं. तो वो कहानी, डॉकुमेंट्स की जुमानी, आप देखें, आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ, और ये बातें आपके समझ में अगर आएं, तो आप दूसरों को बताएं, और आपको मैं इसलिए बताना चाहता हूँ ये बातें, कि ये बातें आप आपके दोस्तों को रिष्टेदारों को जो अमेरिका में रहते हैं वहां तक पहुंचाएं ताकि उनका ज्यादा नुकसान ना हो मेरा दिल में एक ही जर्द है कि ये हिंदुस्तानी जो अमेरिका में रह रहे हैं मेरे ओने जो दोस्तें को पढ़ाँ करते थे अमेरिका में उनको मेरी बात पर ठोड़ा थोड़ा बरोसा होने लगा है वह वापस आ रहे हैं आप पैसा ला रहे हैं जमिने खरीद रहे हैं कोई खेती शुरू कर रहा है कुछ कर रहा है कुछ हजार तो आये है 14-15,000 के आसपास तो आए लेकिन ये परियाप्त नहीं है तो कि लाफों की संख्या में भारतवासी अमेरिका में है इनको अगर ये समझ में आ जाए और ये आने लगें और कुछ भारतवासी जो अमेरिकन कंपनियों में नौकरी कर रहे हैं को बोलिए कि जितनी पगार अमेरिका में मिलती थी उससे जादा पूरा में मिल रही है आप आजाओ अब क्या लालच है वहां रहने का क्योंकि वहां जाने का एक ही लालच था कि डॉलर था पचास रुपए तो यहां उनका एक डॉलर यहां पचास रुपए बैठता था अब वो रहने वाला नहीं है दो-तीन साल में तो बिल्कुल ही कॉलर्च होने वाला है तो वहां से वापस आएं और यह जो मैं आज आपको दिखा रहा हूँ यह सारी दुनिया में थोड़े दिल में तहलता होने वाला है क्योंकि दुनिया का मीडिया अब इस पर लग गया मैंने यह जो आपको दिखाने के लिए डॉकुमेंट्स लाए हैं वो अपने-अपने तरीके से इनका खस वेरिफिकेशन कर रहे हैं जिस दिन वो विरिफाई हो जाएंगे यह सब धमाका BBC पर होगा किसी दिन French टेलिविजन पर होगा किसी दिन German टेलिविजन पर होगा फिर American TV पर भी होगा और यसी धमाके में अमेरिका थोड़ा हिलेगा और हो सकता है तो दुनिया के सामने सुईकार करे जैसे 1950 में सुईकार किया Yes, we have demolished our tower हमने ही demolished किया है अपनी दोनों tower को तो दुनिया से माफी माँगे और फिर सारी दुनिया की geopolitics पूरी भू राजनी के इस एक आधार पर बदलें मेरा नियतन है कि यह lights please off कर दें ताटिया आप अच्छे इसको देख सके मैंने आपको इस सोरी बता दी है अब आप पूरी शांती से इसको देखेंगे बीच में एक एक है जहां से आपको धुआ निकलता दिखाई दे रहा और प्लेन है वो टॉबर से दूर है तब टॉबर ने टूटना शुरू कर दिया एर ट्राफिक कंट्रोलर के हाथ में रिमोट था उसको कहा गया था कि आठ थीज पर आपको ये बटन दवाना कैल्कुलेशन ये किये गए थे कि ये प्लेन आठ पैथीस तक यहां पहुँच जागा लेकिन ये लेट हो गए और इसी के लेट हो जाने से हम लोगों को ये सब खोज ख़बर मिल गए कहते हैं न दुनिया में शातिर से शातिर बदमाश और चोर किती भी होशया दिखाए कोई न कोई एक गलती वो ऐसी छोड़ देता है जहां से सूत्र मिलते हैं और सारा उजागर पूरी दुनिया के सामने होता है तो ये प्लेन नहीं पहुँच पाया कैल्कुलेशन सारे गड़ बड़ा गए और एयर ट्राफिक कंट्रोलर ने तब तक रिमोट को दबा दिया 94th floor पर बम ब्लास्ट हुआ उसका धुआ ये निकलता हुआ दिख रहा है अब आगे आप इस टौबर को गिरता हुआ देखें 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 कहीं भी प्लेशन नहीं है दिख रहा है कहीं प्लेशन आप देखा आप ये ब्लास्ट प्लेशन दूर दूर तक नहीं है आसपा देखें आवर गिरना आप को प्लेशन दूर दूर आखें ये आप देखें कहले कहले तुकड़े ये-z treaty है ये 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 तुक्ड़ लिख ज़ेए आपको ये जो भूं प्लास्ट हुआ उसके तुकड़ेशन और यही मल्वे में सारे के सारे में यह साइड में सारे टुपड़े बंक है अभी एक पिन्ट रोगे जो अन्जिनियर है अमेरिका में रहता है नुई यॉर्प में रहता है और जिस आर्गिटेक्ट ने इसको डिजाइन किया जिस इंजीनियर न बनाया उनके पास से हमने पुराना फोटोग्रेफ माना कि जब आप टॉवर की बिल्डिंग बना रहे थे उसमें का एक फोटोग्रेफ चाहिए तो उन्होंने कहा कि हम आपको चैलेंज करते हैं ये टॉवर जिस कॉंक्रीट और लोहे से बना है इसमें अगर एक साथ दस प्लेन भी आप हिट करो तो ये टॉवर नहीं तूट सकता तो मैंने पूछा क्या होगा अगर प्लेन हिट करेंगे तो उसने का कि मैं ये एडमिट कर सकता हूँ कि मेरे टॉवर के डिजाइन में एक ही गलती है कि अगर प्लेन हिट करेगा तो इसमें आग लग सकती है टॉवर में ही तूटेगा तो जिस इंजीनियर ने ये काम किया और जिस आर्किटेट ने इसको बनाया हमने पूचा आप ऐसा कोई एविडेंस दे सकते हो हमें तो उसमें का कि यस मेरा ही डिजाइन किया हूँ एक टॉवर है स्पेन में और उसको एक बार प्लेन हिट किया था तो मैंने का वो हमें चाहिए फोटोग्रेफ्स तो इसने स्पेनिश कवर्मेंट से कॉन्टेक्ट करके हमें फोटोग्रेफ्स दिलबाए तो वहाँ यही घटना हुई थी कि टॉवर उनकी थी करीब करीब अड़तालीस पचास मंजली की इसी इंजिनियर और आर्किटेक्ट की डिजाइन की हुई जिसने नौर्थ टॉवर डिजाइन किया तो उसमें प्लेन हिट हुआ था वो टॉवर में आग लग गई प्लेन जल गया टॉवर जल गई साथ दिन तक आग जलती रही उसके बाद टॉवर का पूरा पूरा धाचा वैसे का वैसा आज भी मैडरिट में खड़ा हुआ है वो फोटोग्रेफ में अभी दिखा हुआ है तो वो कहता है कि डॉवर का प्लेन हिट करता है तो आग लग सकती है डॉवर गिर नहीं सकती क्योंकि जितना कॉंक्रीट और लोहा इसमें डाला गया है ये कितने ही दस प्लेन एक साथ इंट करें तो भी नहीं गिर सकती आग लगेगी गिरेगी नहीं गिरेगी कब तब उसने का जब आप एक्स्प्लोजिव से उसे ब्लास्ट करेंगे तब ही मेरी तॉवर गिर सकती है अदरवाइज नहीं प्लीज ये पुराना फोलो है उसका अभी ये सेकंड का कैल्कुलेशन है अगर लेफ्ट में तॉवर गिर रही है एक्जेक्टी एक पॉइंट पॉर सेकंड में जमीन पर आगे इधर ये सेकंड की बहुच है एक पॉइंट पॉर सेकंड का कैल्कुलेशन आया है टॉवर पूरी गिरिए अभी एक इन जला इसको रोकिएगा ये calculation में समझाया है कि अगर आप 110 मंजिल की टॉवर को 8.4 सेकंड में गिरते हुए देखना चाहते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि हर 10 टॉवर बाने हर 10 मंजिल 1 सेकंड में गिरे यही तो हुआ ना और 10 मंजिल 1 स ये धर्ती कंड में नहीं हो सकता ये तभी हो सकता है जब बहुत बड़ी इंटेंसिटी के एक साथ ब्लास्ट हो सभी 10 मंजिल पर तब वो एक सेकंड में गिर सकता तो वही हुआ और वो गिरते हुए आप देखेंगे आगे फिर ये है एक इसको रोकिए ये इंटर्नल इस् देखेंगे यहां पर उन्होंने जोइंट सिक्स किये हुएं यह टावर का एक साइड है यह टावर का दूसरा साइड है बीच में यह जोइंट कीया बीच में इसके यहां किया गया, फिरे, यहां, फिरे, यहां, फिरे, ऐसे करके यह बम भिक्स किये गया, और वो कहता कि मदर बम से उनको कनट करके एक साथ ब्लास्ट किया, तो यह साइट का पूरा हिस्सा गिर गया, उसके बाद सब कुछ नीचे आगे, यह है उसके फिच्छी की प्रोव, किया प्रोओ, प्रूप्स बंद सकी प्रोड ग्रोओ, इसे एक बाला जाद सब क्रप जतलते हो यह झो सुब होrin हो भाद बया है Sब करानी इसा टन्यची म। फिरे, इस्द ऑ्रवदा की ग्र datो संट यह विवो लोot एक मिनट इसको डो यहां पर कुछ इस्टू गहीं से हैं आप लोग फिजिक्स पढ़तें नहीं पढ़तें चलो फिजिक्स अगर कोई 9th और 10th इसकेंडर्ट के स्टूडेंट्स होंगे वो भी पढ़ते होंगे तो उनके पास एक फॉर्मूला होता है H is equal to UT plus half GT पढ़ते हैं उसी फॉर्मूले से यह calculation मैंने निकाव हो height अगर आपको मालूम हो height किसी भी building की height मालूम हो वहाँ से पथर का कोई टुपड़ा आप जमीन पर गिरा नहीं 30 second के बाद वो जमीन को हिट करेगा वो simple सा question है यह सभी physics के students को पूछा जाने वाला question है एंध में नाइंध में शाहिद आजकल सेवंध में भी पूछने लगे हैं तो नाइंध और टैंध के physics level में यह question आता है कि suppose 100 meter की building है उस पर से पथर का एक टुपड़ा गिराया गया G का मान इतना है gravitational, acceleration तो आप बताओ कितने time के बाद यह प्रत्वी को hit करेगा तो मैंने यह calculation किया कि हमें hit मालूम है हमें time भी मालूम है 8.4 second में building आ गई नीचे तो time 8.4 second हो गया height हमें मालूम है 110 meter है तो मैंने speed calculate करने का कोश्या initial speed क्या था तो वो speed वही निकला तो American fire fighters माने दमकल विभाग के अधिकारियों ने calculate करके दिया है कि यह इतने speed से गिरना शुरू हुई की तावा तो 8.4 second के बाद कोई अगर चीज 110 माले से गिर के नीचे आ रही है तो उसका exact calculation किया जाना बहुत आसान है क्योंकि physics इसमें सक्षम है और physics के फॉर्मूले इसके लिए है उस calculation से यह मैंने बता और यह draw किया इसमें बस इतना है कि हो अगर पत्थर का टुपड़ा प्रे के लिए तो सीधे नहीं आएगा एक parabolic shape में आएगा बस इतना ही अंतर है लेकिन time उतना ही आएगा 8.4 second इस इस उतल राचम से नहीं आए। यह मेंडरेट वाली कटता है इस पेन की रास्दानी मेंडरेट में यह बिल्डिंग है यह उसी इंजिनियर और उसी आर्किटेक्ट की बनाई हुई है इसको जब पूछा गया तब इसने बताए कि इस बिल्डिंग में प्लें हिट हुआ था 18th February 2005 को प्लें हिट हुआ था उसके बाद क्या हुआ वो आप आगे देखिए यह बिल्डिंग प्लें हुआ था यह यह बिल्डिंग है ऐसे जड़ी बिल्ड़ा और पांच दिन जबती रहे इसको रोप लिए पांच दो गया बिल्डिंग में आग लगके शान्त हो गई अब वो ऐसे खड़ी हुआ है प्लें हिट होने के बाद तो यह डॉकुमेंट जब मिला तो मुझे बहुत तकलीफ हो गए कि अमेरिका इतना भी जूट बोल सकता है तो अभी मैं आपसे कहने आया कि अमेरिका पिछले सौ साल से दुनिया के सामने ऐसे ही जूट बोल रहा है प्लें के साउट तावर बहा है यह अज़ रोकिये ज़र यह रोकिये ज़र यहां बम ब्लास प्लाइब और यहां दूर दूर तक प्लेंग नहीं है करेंगे कि आया थाओर तो अभरी से लुट तू बढूंत毱्चाण इसको जनना रोड़ा हो एक दूसरे कालीकिलेशन आप लोगाने किया कि सपोस्ट हुआइब बूदेंग्स पिर्ण फिरल डेक्ट अपिर शिवर था नाथ फिर्ड़्य का लग्र, जोगाने किया कि सपोस्ट इसको जाए हैं उस मेटल को डिजॉल्व होने के लिए या मैल्ट होने के लिए जिससे प्लेट बनाया जाए आप जानते हैं प्लेट खास करें के मैटल से बनता है उस मैटल को अगर हम पूरी तरह से मैल्ट करें पानी की तरह से पिड़ा है तो कम से कम टेंपरेचर 1341 डिग्री सेंटिग्रेट होना ही चलिए अब अब ये बिल्डिंग नंबर सेवन हैं सिया ये का हैड ऑफिस ने यॉर्प में आप इसका पीछे से देखने हैं अभी सामने से भी देखने इस बिल्डिंग को शाम को साड़े तीन से चार बजे के बीच में गिराया गया उसी दिन ग्यारे सितंडर और बंब लगाकर इसको ब्लास्ट किया और फाइर डिपार्टमेंट ने इसको गिराया जॉर्ज बुश के ओडर पर गिराया उस ओडर की कॉपी इसमें आगे आप पढ़ेंगे डॉकुमेंट्स में है तो इस बिल्डिंग को गिराने वाले जो फाइर फा हो वो सिया हूँ हो या कोई भी हमको और मिला हममें गिराया कैसे तब इसने इक्सिन किया है कि इसके सबी फ्लोर में हमने flatter s p है और उन Mart उनकिया मदर बं को हमने डिटोनेट किया सारे एक्स्टोसिव एक साथ डिटोनेट हुए और बिल्डिंग धड़ धड़ गिरता चला गया आप देखेंगे कैसे गिरा यह बिल्डिंग जैसे गिरा एक्जेक वो नॉर्थ और साउट तावर की तरह से गिरा इसमें प्लेट नहीं के दिखकेश गिरेगीm यह दिखकेश गुछाप्स्ट यह देखकेश यह देखकेश आएगल आखर विए चरफ्म आगें यह है जो आद भी इसने फोल पोले यह हमारा बहुत नदददार है इसी का नाम है लेरी सिल्वर स्टी जो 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 इसको बहुत गाली देगा यह अगर मूह नहीं खोलता तो हम मैंसे किसी को यह हवा नहीं पता चलती है यह आकर हुआ था अब बधिखे रहता है को सब्सक्राइब कर्राइब प्रेत बाचा यह तरफ तरफ यह दो अब देखे कि ओड़या गुआए यह पिर आदे यह सामने से कैसे गुरिये है यह यह भोल ब्सक्राइब आधने है तो इसको आप जाकर और एनलाइज करिए एनलाइज करिए है यह जारज भुश्के पाँच एडवाईजर है। इनी का सारा खेल है यह जो प्लैंटिंग वा ये जो जो प्रोडिंग वा ये जो शुच के पाँच अड्वाइजर हैं जो डिफेंश के लिए एड्वाइस कहते हैं जो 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 फूच को फिस्टेविस्टें, गगरी ।फिस नेरह साहिस प्रमेश चलτα प्राव प्राहिसुख प्राव प्रावजस्फित प्राव अप्राव एंस यांडर है यह स्टवटों अशमा याद से रोट अमेश चेह उन्यड्स अच्रवश्य है आरणे वॉलों मेंपूलों इसका नाम है पॉपुलर मेकनिक्स अमेरिका में इंजिनिरिंग के जो भी लोग है इंजिनिरिंग फील्ड के वो सब इस मैगजीन के सब्सक्राइबर है ये है पेन और टेलर पीज रोखें ये दोनों महान लोग को इनकों में बहुत महान मानता है अमेरिका से भाग गए हैं फ्रांस में रहते हैं क्योंकि सर्कार इनकों बरगाने की प्यार है ये जिमी वाल्टर है जो CNN TV चैनल है उसका इस समय CEO है CNN का तो इससे टेली फोन पे बहुत बार हमने बात किया तो एक ये टेली फोन पे इस समय बात कर रहा है ये देखिए ये जो आवाज है ये हमने रोका हुआ है सुने नहीं आप बहुत खराब दानी है जो प्राब गए है ये है ये जनरेट ये है वो बुक जिसका ये कहन पेज होगा पैपल प्रेसिंस अनलसिस आठक स्वेटमबर 11 का ते ये लिखने में बहुत बहुत करणा है जाए ये लिखने में बहुत करणा है ये बहुत करणा है अज़तात प्रवाइब हो प्रवएशन कि अग। अज़ीग की आपनाने सिडिदार फ्रवापश करना है अग्वार ये ये नहां आपने लिग पनी जोर। काईब्ट अज़ुटिबंगे की आपन धिसी, अभी यह जो है ना थोड़ा मजाग करते हुए अमेरिका की जो डेमोक्रासी है फ्रीडम अफिस्पीच की बात जो सारी दुनिया में वो करते हैं उसको मजाग के साथ कार्टून के रूप में आप थोड़ी गेर देखें फिर इसके बाद एक सीरियस डॉकुमेंट है वो दिखा कर मैं ये बंद करूँगा और फिर आप से थोड़ी और बात करें झालीड कर देखें गुमर जालीड कर शिस्पीच की बालीड कर देखें वो दोड़ी और दिस सीरियस अवे बंद के सीरियस उजड है वोई वोई मेङी बस्योंयीं अलओ कोड़ बतारणी कि कर दो दोतार जोताल में शर्द कर देनि में बालि कि जैन में खने कि एधिट ağ encontrar कर दोताल म्मं भ auth ल्म कारी की विस आएिष क एंग विस आएिट हो राइ starts कि रखागल के अलिए दो वbed, बखाग। हाद हाद ही ल सब्हां ट्रन मत मत अड़ी से ल गाग ही व गाग रा झात Dorothy अभी आप ये पेंटागन वाला एक सीरियस डॉक्यमेंट्स आपने सुना होगा कि गवर्णमेंट ऑफ अमेरिका ने कहा कि हमारों पेंटागन पर भी अटेक हुआ नॉर्थ टॉबर और साउट टॉबर का सच तो आपने जान लिए आप पेंटागन का सच जान लिए पेंटा पेंटागन का अपना मेन की ही कि प्लेंट को खीच के ले जा रहा था तो टुटगी है तो टॉट तो थेॱ्मां में स्पीड आ चुकी तब तक तो यह प्लेंग चले हुए यहां जाके टका गया तो एक छोटा सा छेद हो गया तो गवर्मेंट ओफ अमेरिका ने कहा हमारे उपर हमला हुआ और हमारा डिफेंस मिनिस्ट्री का ओफिस पो गया पुछ हमला नहीं है यह प्लेंग जाके वहां टकर लगके रुख गय और एक छोटा सा छेद हुआ सारी दुनिया में इन्होंने कह दिया कि हमारे उपर हमला हुआ यह पेंटागन अटेप की यह असलियत है इसको लपीस यह वहां जाके देखिए तकरा गया तो अंदर चला गया वो दूसरा को और यह प्लेंग जो है ना उड़ रहा है यह वही प्लेन है जिसके बारे में वो जहते हैं कि यह टकर लगी थी नौफ टावर से यह है देखिए प्लेन ऐसे जाकर टकरा हुआ एक हंड़ शिक्स ट्री जिरो नाइन जिरो वान टू और गो तो रियोगन नाइन वन डार ओर प्री डीवीड इन नियों पर लहार पर यह मैंने प्राइब करें लिए धाग्ट यह देखिए डाइरेक्ट अही थास्ट था इसको घ्रान से सुनी और प्राइब करेंगें। थाहेन पोवा कि अमयूट धो द द सब्ठोंती प्रॉकित का भार तेंट नहीं कोई था कि दिंटेकरि था है कोई प्रेश नहीं है यह अमेरिकन लिए से इंगे रेगिंग निफ में कहा है कि यहां कोई प्रेश नहीं है और यहां एक भी ऐसा एविडेंस नहीं है जिसके हम कह सते हैं कि प्रेश हुआ है लेगन अमेरिका ने सारी दुनिया में ऐसा हुआ मचाया कि बहुत बड़ा उन्हों ने वहां पर प्लेश टार्गेट में कर दिया अभी इसमें आगे एक इंट ना जिसने इंक्वाईरी किया उस कमीशन का यह चिट्थी है जो उन्होंने लिखा जॉर्ज बुश्टर और इसमें उन्होंने यह पहली बार कहा कि 3,000 लोग जो मरे हैं उनमें से एक भी अमेरिकन नहीं है यह 9-11 की रिपोर्ट है टोटल रिपोर्ट कर उन्होंने जितनी इक भी ओलिषनल अमेरिकनी और देखिया अमेरिकन पार्लेंट का सीन है बजाई इसको प्लीज यह आप यह आप दे रहा हैं यह एक सांसद है एक सेनेटर है वो पार्लेमिन में गुछ कहना चाहता है लेकिन जौश बुश्ट के जो सहयोगी है ना जैसे हमारे होता है वैसे तो देख सकते हैं तो यह एक अमेरिकन सेनेटर है यह बहुत इमानदार व्यक्ति है यह रिपुब्लिकन पारटी का यह जोर्ज भुश की पारटी का है यह कुछ सवाल उठा रहा है और यह सवाल क्यों उठारा क्योंकि इसको हमने यह सारी डॉकुमेंट्स देज़ है तो यह खड़े होके सवाल उठाने की कोशिश कर रहा तो इसको उठाकर बाहर भीखवा जैए जोर्ज मुश है यह असलियत है अमेरिकन डेमक्रसी की हमारे अब कई बात नेता अलुका सिधा बोलना शुरू करते हैं तो उठाकर भीखवा दिया जाता है जिए अमेरिकन पार्टि इसको पंगड़ के ले गाए यह यह वह चित्थी है आप साइद क्लियर नहीं परपाएंगी अभी लेकिन मैं जब किताब में छापूंगा तो बहुत साफ पढ़ाईगे तो बहुत साफ पढ़ाईगे यह देखिए स्ट्या कहरा सुझे जो आप लेकर हो हैं यह वोई स्क्राइग है जो मैं आपको सहले हुआ है यह दो आपको सहले हुआ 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 है यह जो डील की बात करना था मैं इसी ने बता ही कि बहुत बादील हुआ जोनों तावर को बेचा गया पैसे उसमें लेगे लोगे अब यह जोनों पर एक सर्वे हुआ थोड़े दिन पहले और अमेरिका के लोगों को पूचा गया कि कि प्ने लोग अमेरिका में मानतें कि जॉर्च भूस जूटा है सो 90 परजेंं से जादे लोगों नेका यस यस शीतर लियां नहीं पूर पहुआ के कि रिधा है बांदेदें खंब अना बोड़ें छोट भ्रूंट थाम इन विज्श्ट बीन야 यह एक बहन है इसका बहुत डिटेल अमरेका स्वयान है यह उसके वहाँ नीचे खड़ी थी जिस दिन यह टौबर दोनों गें तो इसने बार बार कहा कि मैंने कोई भी प्लेट को दोनों टौबर में हिज होते नहीं देखा मैंने जो देखा वो यह था कि बंब लास्ट हुआ है और उसके बाद टौबर दोनों गें वो बारबर कहने ही है यह बहन इसके बाद यह एक भाई है यह भी वहाँ था उस दिन 11 सितंबर को नौर्थ और साउट टौबर के नीचे वाला जो मार्केट एरिया वहां पर यह भू अजया जो कर देंजना झाल मोट अजया यह भूप लिए बाद जो कर दो है यह भाई यह भूप लास्ट यह भाई इस बाद जो की अज़ आगा कि तो यह जलरो की यह क्रेट सेंटर जो था नौर्थ और साथ पहां पर एक रेख सेंटर का उनकी तरफ से यह सर्पुलर इशू हुआ है जिसमें यह बताएं गया सौ से ज्यादा विटनेस हैं जो सामने से आकर बोले हैं कि उन्होंने कोई प्लें हिटते हुए नहीं देखा हाँ यह है यह और डिगो एक एजेंसी है वहाँ की वो अमेरिकन सरकार के लिए काम करने वाली एजेंसी है उनकी तरफ से जो काम करने वाले वर्कर्स हैं उनको चित्थी जारी की थी ओपन लेटर उसमें एडिटर कॉलम में और उसमें अमेरिकन्स कॉपील की गई थी कि 11 सितंबर को वर्ल ट्रेट सेंटर के नजदीक ना जा इसमें लिखा गया यह पुलिस की इंटरनल सिक्योर्टी की जो गवस्ता उनकी चिखती है यह एक और प्रत्यक्ष दर्शी है उसी देन महां खड़ा है सीजी खड़ा है आप पूछेंगे जी हम क्या कर सकते हैं आप ने अगर इसका अंदाजा लगाया कि ये कितनी सीरियस बात है सारी दुनिया को बताया गया उसका बिलकुल उल्टा है सचा ही जो है तो आप अंदाजा लगाये कि कितना जूट बोलने वाला देश है ये अमेरिका और अमेरिकन अड्मिनिस्ट्रेशन अब वो जो जूट बोलने वाला अमेरिका और अमेरिकन अड्मिनिस्ट्रेशन है उसके साथ हमारे भारत की सरकार ऐसे ऐसे दोस्ती बढ़ाती जा रही है जो बहुत ही खतरनाख उसे तिमती इंद्रा गांदी के ऊपर अमेरिका का आरोग था कि चुकि आपने बंब लास्ट किया है इसलिए हम आपको एक ग्राम भी यूरेनियम नहीं ले सके फिर हमारे देश की सरकार में दो बंब लास्ट की जब श्रीय अटन की है निवाज़के की सरकार आई तो यही अमेरिका था जिसमें भारत की कंपणियों के ऊपर पाबंदिया लगाए आप जानते हैं कि भारत का जो एक्सपोर्ट होता था अमेरिकन मार्केट में उसको कैसे आई कि भारत को यूरेलियम देना चाहिए यह दया कैसे आई अमेरिका के अभी तक अमेरिका का इस चंड यह है कि भारत परमाणूं बंबना सकता इसलिए इसको यूरेलियम नहीं देना चाहिए और अब अचानक से अमेरिका कहता है कि भारत से हमें दोस्ती बढ़ानी ये खोजने में लगे हुए है कि यूरेलियम के अत्रिक तौर कौन सा हमारे पास रेडियो एक्टिव इनन है जिससे हम बंब बना सके या बिजली भी बना सके तो इसके लिए वैज्यानिक काम कर रहा है और आप जानते हैं कि हमारा जो एटोमेक इनर्जी कमिशन है उसमें 6000 वैज्यानिक रात के लिए सी काम पर लगे है पिछले 40 से उन वैज्यानिकों के टीम को पता चला कि भारत में ये जो तमिलनाडू है केरल का एरिया है समुद्री वहां पर बहुत बड़ी मात्रा में एक ऐसा रेडियो एक्टिव हीधन है जिससे भारत में अगले 200 साल तक बिजली बनाई जा सकती है अगले 200 साल और वो रेडियो एक्टिव हीधन को अगर हम उपयोग करना शुरू करने तो हमें किसी भी देश के सामने कटोरा ले जाने क भी ज़रूरत नहीं है हमारे भारत के राश्टोपती पूर्व राश्टोपती जिनका नाम है डॉक्टर एपीजे अबडिल कलाम वो इस खिलोसफी के हैं कि अमेरिका से यूरेनियम की भीक मांगने से अच्छा है भारत में जो उपलब्द है उससे बिजली बनाना तो हमार 200 साल तक चार लाट मेदा गौट बिजली हर घंटे हम बना सके इतना हमारे पास रेलियो एक्टिवीदन है तो मैंने का कि फिर आप इस बात को खुल कर कहते क्यों नहीं तो मैंने का कि मैं जब रिटायर हो जाओंगा तब कहूंगा क्योंकि सकार में हूं तब तक मैं वही कह है सकता हूं जो प्रदान बंत्री मुझसे कहला आए में अगर अगर गुझ के बनाएंगे तो हमारे पास तरयाब की capital है गेजन के इतना हिदन है। और बदले में अमेरिका थोड़ा बहुत इधन हमको दे ये है थेल अब इस थेल को पूरा करने के लिए जहां पर ये रेडियोक्ति इधन चुपा हुआ है वो जगे कौन सी है वो बहुत महत्तिती बाते चाहिए वो जगे है वही जिसको आप कहते हैं श्री राम सेतु श्री राम सेतु भारत और श्री लंका के बीच में साड़े सत्रे लाट साल पहले श्री राम जी का बनाया हुआ वो पुल है जिसको वो लंका गए थे और विजह करकर वापस लोते थे 1480 के साल में एक भयंकर सुनामी आया था उसमें ये श्री राम सेतु समुद्र के नीचे चला गए उसके पहले तक अंग्रेजी रिकॉर्ड्स मेरे पास है कि भारत और श्री लंका के बीच का जो व्यापार होता था वो श्री राम सेतु के उपर से होता था श्री राम सेतु 25 मील लंबा है और 35 मील चोड़ा है 35 मील लंबा है और 35 मील चोड़ा है 35 मील चोड़ा है इसका माने 8-10 बैल गाडियां आराम से उधर से उधर जा सकती तो भारत से कपड़ा लेके बैल गाडियां उधर जाती थी उदसे काली मिर्च लेकर पान के पत्ते लेकर बेल गाडिये इदर आती थी तो व्यापार भारत और श्री लंका का तीन हजार साल ये श्री राम सेतू के उपर से हुआ ये इंग्लिश रिकॉर्ड्स है अंग्रेजी पार्लिमेंट के रिकॉर्ड्स है अब बैग्यानिकों ने जो पता लगाया है कि ये जो श्री राम सेतू जहां पर है समुत्र की तलहटी में वहीं पर सबसे ज़्यादा रेडियो एक्टिव इधन है तो वो रेडियो एक्टिव इधन चाहिए किसको अमेरिका तो अमेरिका को वो रेडियो एक्टिव इधन चाहिए तो ये तबी संबग है जब उश्रीराम सेतु को तोड़ा जाए वो सेतु कूते तो रेडियो एक्टिव इधन भहा से निकले और वो सरकार अमेरिका को बेजने को तयार है और ये मनमोहन सीं को मैं आप यहां 10 साल पहले कहकर गयता ये American agent है जो हिंदुस्तान की सरकार में बैठा हुआ है पत्रकार चाहें तो इसको छापे कल फ्रंट पेश के कि राजीव दिक्षित कहता है कि मनमोहन सीं American agent है ये American agent है जो भारत की सरकार में बैठा है और ये आत्मी चाहता है कि अगले देव साल में जब तक ये गंदी से उतरे उसके पहले ये श्रीराम सेतु पूट जाए ये सेतु का एरिया अगर पूट आतु भासे रेडियो एक्टिव मेटीरियल निकला और वो रेडियो एक्टिव मेटीरियल इसको अमेरिका भीजवाना है और बत्व में अमेरिका कुछ थोड़ा बहुत इप्रेलियम देगा ऐसा agreement है मेरा ऐसा मानना है कि ये बहुत खरनागी जोगा है अगर श्रीरा सेतु इन्होंने तोड़ दिया सुप्रीम कोर्ट में ऐसा कोई ओर दे दिया और सेतु बूट है तो ये सारा का सारा एरिया अमेरिका के कपजे में चला जाए और ये बहुत सेंसिक लिए है बात और श्रीका के बीच का आप में से कोई लोग अगर तो जाबत धनुष्कोटी तो जाबत धनुष्कोटी है तो उसमें एक आजमी अपना बिठा दिया है जो भारत में शिराम सेतु तोड़ने की तयारी में है और उस मन्मोहन सिंग को एक सहयोगी मिल दिया है करुग लिधी नाम का जो तमिल नाडू का मुख्य मंत्री है वो कहता है कब राम में बनाया था वहां राम हुए कौन से इंजिनिरिंग कॉलिज में पढ़ते थे का उन्होंने इंजिनिरिंग की ट्रेनिंग ली जो ऐसा पुल बना सकें ये बकवास वो करुणा निदी करता रहता और आप सब में अखवार में उसकी बकवास सुनी भी होगी, मीडिया में पढ़ी भी होगी तो खेल ये चल रहा है कि करुणा निदी जैसे लोग, मनमोहन से लोग भारत का साड़े समत्र लाख वशुराना श्री राम का बनाया हुआ पुल तोड़कर वहां से लिकाले हुए रेडियो अक्टिव मेटीरियल को अमेरिका बेचें अग इसके लिए एक कमपनी बनी है जिसमें पार्टनर है करुणा निदी और टी आर बालू आप जानते हैं शिपिंग मिनिस्टर है इस समय केलिर सरकार का तो टी आर बालू और करुणा निदी ने पेशा डालकर एक कमपनी बनाई है जो ये पुल तूटेगा तो पताए क्या बोलने वाले है कि पुल तूटेगा तो कच्रा निकलेगा वो कच्रा नहीं रेडियो अत्यम मिटीरियल निकलेगा उस आपको बोला जा रहा है कि कच्रा निकला तो उसका डील होगा तो ये दोनों या तीनों मिलके खाईगे थोड़ा बहुत किसी और को मिल जाये तो मिल जाये तो ये खेल चल रहा है अब इस खेल को हम हिंदुस्तानी समझ पाएं तो शाय श्री राम सेतु को बचा लें नहीं समझ पाएं तो यह तूट जाएगा अगले 6-8 महिने के अंगर सुप्रीम कोट में केस इस समय है और सुप्रीम कोट में जो केस पेंडी है उस case में Supreme Court को ये तै करना है कि ये सेतू राम ने बनाया है या नेचर ने बनाया प्रकरती ने बनाया राम जी का बनाया हुआ है तो तूट नहीं सकता तो वो धरूहर हो जाएगा और प्रकरती ने बनाया ऐसा कोट ने सिप्ध कर दिया तो उसको तोड़ने का आधार की जा सिप्ध कोट के चीफ जस्टिस को मैंने एक चिथी लिखी थी मैंने उनसे कहा कि आप किस आधार पर प्रते करेंगे क्योंकि राम जी तो साड़े सत्रे लाग साल पहले हुए आप कौन सा एविडेंस लाएंगे साड़े सत्रे लाग साल पुराना चश्टिस चश्टिस में मुझे का आप के पास कौन सा एविडेंस है तो मैंने का मेरे पास साड़े सत्रे लाग साल पुराना तो एक ही एविडेंस है वो है वालिक रामायन महर्शी वालिक की जो रामायन है यामी के समय में लिखी गई है उसी समय की है तो महर्शी वाल्मी की जो रामायन है उसमें विस्ता से वरण है श्री राम से तुपा और वरण यहां तक है कि कैसे बन रहा है कौन से पत्थर लगाए जा रहे है इट कैसे लाई जा रहे है पत्थर जोडने के लिए क्या material इस्तेवाल हो रहा है नीचे क्या base दिया जा रहा है ये सारा एक-एक micro detail है उसमें नल और नील में किस तरह से सर्वेक्षन किया है कौन सा इस्थान उन्होंने तै किया है यही पर सेतू होना चाहिए हनुमान जी ने उनको क्या suggestion दिया है कोई आप जानते है ये कहानी तब है जब हनुमान जी सीता जी को मिलकर आ चुके और उन्हें मानों में के लगा जाने के लिए कौन-कौन से इस्थाने जहां पर पानी कम है और जहां एक छलान लेना है तो पानी पार होता तो हनुमान जी वही रास्ता नल और नील को बता रहे है कि यह यह इलाके में पानी कम है तो से तो ऐसा बनाओ जो कम पानी वाले एरिया से निकलता जाए तो वो कह रहा है कि यार मने नल दिलिए यार मेरा शब्द आप इसको अन्यथा मत लेना वो पूछ रहा है क्योंकि दोस्त हैं कि हम ऐसे क्या कर सकते हैं तो नल और नील केते बहुत कर सकते हैं हम लकड़ी लाएंगे काट कर इस जंडल में ऐसी लकड़ी है जो पानी में कभी भी गल्ती नहीं है तो वो लकड़ी लाएंगे उस लकडी के ऊपर पक्थर रखे पक्थर के बीच में उच लगाएंगे चूना फिर पक्थर रखे ये ऐसा करके लकडी को डुबोते जाएंगे और वो एक एक स्टेप बढ़ता जाए तो थोड़ा समय कम है नहीं तो भोबी मैं आपको दिखाता किस तरह से ये डिजाइन कि हुई है और राम जी चीता जीवों लेके वापसा आएंगे ये जो असे तुए वालमी करामायन के हिसाब से इतिहास का हिस्वाइं करोना नहीं कहता है यह वालमी करामायन तो किसी और की कपॉल कल्पना है वो तो हाइपोधिसिस है रियालिटी नहीं हो सकतीków ठीक है हिंदुस्तानियों के लिए तो वो आधार ग्रंथ है बगवान श्री राम के बारे में तो अब ब्रिटिश रिकॉर्ड कुछ इकट्टे करके मैंने सुप्रिम को बेजा है कि ब्रिटिश रिकॉर्ड ये कहते हैं और हमारे देश में विदेशी लुटेला आया था जिसका नाम था अल बरूनी इस इलाके में गया छे महीने रहा जहां पर शिर्राम सेतुर तो उसने हिंदुस्तान के बारे में जो लिखा है अर्बिक में तो हिस्सा में आपको दिखाता अगर थोड़ा काई होता तो उनों कहता है कि ये इलाका जो है ये बहुत बड़े एक पानी के बा लोगों को रोजगार देंगे माताओं बहनों से निवेदन है कि अमेरिकन कंपणी की क्रीम ना लगाएं फेर इन लवली आप बोलेगे जी इसी से तो गोरा पनाता है फेर इन लवली को मैंने चार साल एक भैस को लगा के देख लिया है वो अभी भी खाली है दुनिया में ऐसी कोई क्रीम नहीं है जो कले को गोरा बना जए ताला कला हैटोरा और गोरा हो ना दियेने के साथ fix होता क्रीम से fix नहीं होता है तो आप ये भालतू में फेरन लवली मत लगाईए बड़ी महधी है 25 ग्राम 40 रुपई की है 1600 रुपई किलो 200 रुपई किलो काजू खाईए 1600 रुपई किलो की क्यों क्रीम लगाए 400 रुपई किलो बदाम खाईए 1600 रुपई किलो की क्रीम क्यों लगाए बाईयों को निलेदन कि शेविंग क्रीम ना लगाएं अमेरिका की पामो लेक यह अमेरिकन शेविंग क्रीम तो आप बुलेंगे जी दाड़ी कैसे बनाएं दूद से दाड़ी बनें जो फोड़ा दूद ले लिए चेहरे में लगाईए रेजर चला यह बहुत चितनी दाड़ी बनती है गस साल से म पहला फाइदा है कि दूद लगाओ तो चेहरे की चितना ही बढ़ती है तो रेजर आसानी से चलता है तो ब्लेट की लाइफ बढ़ जाती है एक ब्लेट आट दस बार दाड़ी बना देता है दूसरा फाइदा है कि दूद से दाड़ी बने तो दूद की विक्री बढ़ती ह दूठ चेहरे की गंद्गी सारी निकाल देता है तो चहरा चमकता है फोगत में स्मार्ट हो जाते हैं उपत में स्मार्ट बनने का फॉर मुटा बता रहा हूं दूठ से दाड़ी बनें और आप सबी इसे मिलटी है लकस लगा plastic नवक नीञ जैसेल नाने पर कहा गया वहत उन में अगन दोसको लगान और पारिवी दूद्य की निकल सिन्खर्ण और र Columb fazem कर सकते हैं तो आप फी कर सकते ना अपनी घर मेरा एक ही कहना है Amerikan साबुन नहीं के अमेरिकड पी स्ना बोने अमेरिका की दबा मत खाई है कोई बहुत अमेरिकन कम्पनिया यहां के दबाई बेच रही है ಗेंबल यह सब दबाई बेचने आई हैं धंदा करने, इनकी दबाहों पर कभी भरवसा बत करीदंकि जो दबाई वहां दबा बेच रहे ही, वह दबाई अमेरिका में बंद है, 20 साल से और गवर्मेंट ओफ अमेरिका ने उनको poison declare किया, वो दवा यहाबर धलले से बेच रहे हैं, आपको अमेरिका की सबसे खतरनाग जो दवा दी जा रही है, आजकल वो हर पेशेंट को दी जा रही है, हो आप में से किसी को भागवार नकरे हर केता है, लेकिन आरिया तो आप जाएंडे doktor के पास, आपको मालू है एक यंगियोप्लास्टी औपरेशन आपका होता है अगियोप्लास्टी औपरेशन में एक स्प्रिन्ट डाली जाती है आपके श रीड में उसको stunt कहते हैं यह अमेरिका से आता है और यह स्टंड जो अमेरिका से आता है उसका cost of production तीन डॉलर के आसपास है और यहां लाकर वो धाई तीलाक रुपए में बेचते हैं उसको ऐसे नूपते हैं और एक बार हंड़ट एक में एक stunt डालेंगे दूसरे में दूसरा डॉक्तर को कमीशन है इसलिए वो बार-बार कहता है एंजियो प्लास्टी कराओ एंजियो प्लास्टी कराओ आप मत कराईए फिर आप बोले के क्या करें मैं आपको बहुत दावे से कह रहा हूं यह बात कोई डॉक्टर भी ऐसे अच्छे क्यों कि मैं हो भी हुए दॉक्तर भी है आगे और पीछे फिर ब्लॉकेज हो जाए और सेकंड फिर आएगा तो फिर वो कहेंगे दूसरा इस्ट लगवा और इसी चक्कर में आपकी जिन्दगी लिकल जाएगी लाको रुपए लूट के ले जाए तो आप बोले कि जी क्या करें मेरा आपको विनम्र विंती है कि क्या करें जिन्दगी बचानी है तो आप एक सरल उपाय को मेला नहीं भारत देश की महान व्यक्ति का उपाय है वो व्यक्ति का नाम था बागवड़ उन्होंने साड़े तीन हजार साल पर लिखा एक पुस्तक में जिसका नाम है अश्टांग हिर्दय और एक पुस्तक है अ थे उसीड़ी बढ़ी होई है तो सब्सक्काय कि अमलता होती है पेट की और इक रुट की थी टेशी कि अंलता बढ़ें तो आपो आद जलेगी फेट January 7th मोंसे मूं सब्सक्राय पार और श्ल तो रक्त अमलता होती है और रक्त अमलता में आए अभी हर्कटर्ट होता है। इसके बिना हर्टेटर को ताले ये आयुरुवेट का सबसे बड़ा सच है जिसको कोई डॉक्टर आपको बताता है क्योंकि इसका इलाज बहुत सरव है इलाज क्या है बागट जी कहते हैं कि रक्त में अमलता अगर बढ़ गई है तो ऐसी चीजों का उप्योग करो जो छारी है आप जानते हैं दो तरह की टेमिकल्स होते हैं एक अमली और एक छारी एलकेलाईन और ऐसे डिक अभी अमली और छारी को मिलाएं तो क्या होता है अमलों छार को मिलाओ तो न्यूटरल होता है कि नहीं तो बागट बढची जी कहते हैं कि रक्त में अमलता बढ़ी हुई है तो छारी एचीज खाओ तो रक्त की अम्लता ने उप्रल हो जाएगी माले हर्केटेक की जिल्विनी में संभावना खतम हो जाएगी यह है कहानी तो आप पुछोगे कि कौन सी छारिय चीज है जो हम खाए आपके रसोई घर में सबेरे से शाम तक इस ती चीजें है जो छारिय ही है अगर उनी को खाना शुरू करो तो हर्केटेक ना आए और कभी आ जाए तो दुवारा आनी का चांस ना क्या छारी चीज है सबसे ज़्यादा छारी चीज आपके घर में है दूधी दूधी है ना सबजी के रूप में आप खाते हैं इससे ज़्यादा छारी कोई चीज ही नहीं तो दूधी का रस पियो रोज निकाल निकाल या कच्छी दूधी खाओ सवामी राम देव जी कहते हैं कि नहीं दूधी रस पियो दूधी का तो हजारों डॉक्टर इस देश के वहां जाते हैं चुपचाब दूधी का रस पिते तीन महीने चार चार महीने आके फिर क्लिनिक पर बैठ जाते हैं वो बताते नहीं हम कहां गए थे वो कहते हम ली योग गए थे हर्मनी गए थे ओप्रेशन करने भो रामदेव जिते वहां गए थे तीन महीने दूधी का रस का रस पिते आये हैं हर्टेट है ठीक हो गया आके फिर फिर ओप्रेशन के लग गए है और वो एकने हराम खोरे के आपको नहीं बताते कि आप भी दूधी का रस्ती हो। तो दूसरी चारिय चीज हमारे घर में है वहSi नुद्शी बहुच जा है लेकिन बजार के और अधार जो आता है ना ऐयोपीन यूफ द 난 कि याई बीली हुट नमक के चक्कर में मत फसा तहाला नमक खाओ नहीं तो सेदा नमक मेलो थोड़ा थोड़ा अज़ला का एक आप वस्कार दें और जो बज्जा हैं तो गोशाला को दान कर देना तो गोशाला का भी फाइदा है डॉक्टर को देने से अच्छा गोशाला को दे और एक दूसरी जानकारी आपको देए कि रक्त की अमलता से अपने शरीर में 48 रोग आते हैं और तारीस उसमें से पहले नंबर का रोग है जिसका नाम हर्ट है दूसरे नंबर का एक रोग है यह भी रक्त की अमलता का रोग है उसका नाम है डाइनिटीस तीसरे नंबर का एक रोग है यह भी रक्त अमलता का रोग है जिसको आप कहते हैं परलिस चौथे नंबर का एक रो थीप करने के लिए दूधी आपके पास है कुथमीर आपके पास है पुधीना आपके पास है काला नमक आपके पास है सेदा नमक आपके पास है और बता दू आप में से कोई जैन है यह उनके लिए नहीं है जैन लोगों के लिए बता दू गाजर बहुत छारी है गाजर भरप पो कम करता जमीन के नीचे जो कुछ भी Also शेवग दाना वुन्फली ये रत कामरत एंड़े रखती अर्वान रे ज्थ रो होТак I the official एक हैं जिन हैं अर्थ सीय्छितर में हैं वरह कि गॉल्ट zeggen की अम्रता से गया आप्र बी रgt छारिय हो जाए governance तो भी 25 to 32 रोग तो आप बोले इसके लिए क्या करेंगा है अगर रgt छारिय हो गया है तो अमनी चीज़ हैं जды खाऊ अमनी चीज़ें क्या हैं आपके पास संत्रे का रस मुसंब्वी का रस नीबू का रस अनार का रस ये सब अमली ये चीज़ है इनको ज़्यादा खाने लगो छारपंट धीक हो जाएगा तो छारियता की भीमारिया खत्म हो जएगा तो आप बोलें के और क्या करें दो-तीन बाते और कर लो तो अच्छा अब्धा करता हूं वह आप भी करना बीमारी मत पढ़ो चेकर नहीं है सारा ये तो सब जंजट तब है जब आपकी अपनिता बढ़े या चारता बढ़े आप बीमारी मत पढ़ो स्वस्ट रहो, तंदुरुस्ट रहो, मस्ट रहो मैं जब आया का भापी कब से आज तक कोई गॉकर के पास नहीं गया दस साЛ हो गया और अगले दस साल जाने की तयारी नहीं आजा जब थक कोई मुझे गॉली से ना बारे और बंब्रास का मारे अब तक तयारी नहीं आजा मेरी गलती से तुम बीमार होता नहीं, आप भी वो गलती मत करें, आप बोलोगे जी हम क्या गलती कर रहे हैं, छोटी-छोटी कुछ गलतीयां जो रोज हम करते हैं, वो करतो बीमारी ही नहीं आए, मैंने वो बत्त की हैं, जब से मैंने बागवट का अश्चांग हिरदेम पढ कहा, कब से मेरे जिर्दगी में मैंने कुछ नियम बनाए, वो आप भी बनाने हुए, बागवट में अश्चांग हिरदेम में 10 नियम कहे हैं, जो कोई भी पालन करें, तो जिर्दगी में बीमार ना UT. मैं वो नियम पालन करता हूँ आपके बहुत सरल है बहुत आसाने कोई भी पर से क्या नियम है बागवट्ट ने सबसे पहला नियम बताया जिंदगी में कभी वीमार नहीं पड़ेंगे आप वो यह कहते हैं खाना खाने के तुरंबाद पानी मत पिए उन्हों संस्क्रिप में कहा भोजलांते वि जिशम वारी विष्वने के अंत में पानी यह जैसा है यहै सों तो नोले जिंद कर नंती ακंपाने मत पीए ऊसके बाद पींलो पूर यह तो पर नियुक्त पीलो आपए कि वेट की पयोक्त शेली असीडंबाद कोई पीलो ente कि पिर गंधे बात तो चल्ड अगा को एक खाना खाते या अगर प्यास लगए थे जूस पिलो क्लास बर तो इसको料 कॉन सा पीए जो सबसे सब्सक्राइक मिलता हो जिस सीजन सबसे सब्सक्राइब यह जदा उतबात तब लांख वह द्राच मुलते हैं वाहर के बाजार या सीजन के फल वह तो शाष भाई नगी निचलाफ皆 दूताको अगर पाणी पीना है इते बाद किमते बाद कि मैंता क ваши तो खुंदा को कि इस पीना है कि तो पीना क्यों ही सुब्यागी आपने जो कुछ खाया वो पेट में गया, पेट में जाते ही इसमें आग जलती है, खाने का पाचन होने के लिए, उसको कहते है जठर अगनी, जठर एक इस खाने जहां पर भोजन जाता है, वहां अगनी जलती है, जठर अगनी, इस अगनी को जलने में बेर घंटा लगता है, तो जब तक अगमी जल रही है पानी मत पे हो अगर पी लिया तो अगमी बुझे घी तो खाना नहीं पचेगा, खाना नहीं पचेगा तो सड़ेगा, सड़ा हुआ खाना सारे रोग पैदा करेगा जोरी के नाम मैंने थोड़ी दिर पहले ली इसलिए बाँगवट्ट जहते है खाने के बाद, पानी बत पर नहीं है। कर सकते है? स्वश्च रहने के लिए कुछ भी कर सकते है? तह यह आसान नियम है। दूसरा नियम है पानगभुप गुट भूडुट भरुक ही ठोड़ा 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 शित करके ये मूं में बनती है लाग, ये होती है छायरीं, पेटे में मनता है अमल, जिसको हाइड्रोगलोरिक डिर् अजय कहते है, तो पैट हमेशा नीूट्रल रहे जिसको पानी अगर घूट घूट Smilies तो ज्यादा लार अंदर जाएगी इसलिए बागबट करते हैं पानी हमेशा भूप भूप किया यह पक्षी है ना सब ऐसे पानी पीते चुड़िया देखो पानी पीते है एक ड्रॉप उठाएगी पानी का फिर ऐसे ऐसे करेगी फिर किये बागबट की पक्की चेली है सारी बिढ़ा किसी कॉलेज में जाए वो सीखती है आप इतने बड़े होशयार लोग है आप तो यह नहीं पानी कुटा कैसे पानी पीता चाट चाट के बागबट का चेला है कि कुटा सारे जानवर पानी ऐसे ही पीते है गाय को देखो पहले पानी को मुह में बढ़ेगी फिर बोड़ी देर रोकेगी फिर पीएगी ताकि लार अंदर जाए तो जानवर कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं आपको पढ़े जिते हैं होशयार तो पानी घूट घूट पीना शुरू कर दो दूसरा नियम है ठेंडा पानी कभी मत पी हो ठेंडा पानी उन्होंने कैसे को लिःघा यहीं पानी पीते हैं न उनकी लार्ज इंटिसटाइन संकूचित हो जाएं लाज इंटिस्टाइश एस भी के पानी पीते ही ऐसे होती है और दिन में 10 बार आपने पिया तो 10 बार ये ऐसे ऐसे होती है फिर रोज पीते रहें तो ये पर्मनेंट ऐसे हो जाए अब जब लाग जिनके स्टाहीं संकुचित हो गई तो सवेरे आप जब संडास घर में जाएंगे तो फोट साफ होगा ही नहीं क्योंकि ये संकुचित है दुनिया में मैंने देखा है जो लोग चिल्ड रोटर टीक है अमेरिकल-ण्स येरोपियन लोग चिल्ड रोटर कित पानी फृइज मेर अखते ये उपर से बरफ डाले गे ये क्र रुपी और ये चिल्ड वाटर पीने वाले लोग को मैंने रिका स शन्दास क्के वेठे हैं, इंतिजार करमें, तक अभी समस्या इतनी भॉहिंकर होती है, तो वह इंतिजार में गाना गाने लोगते हो, मेरे सब गुनों की रामी तभी आईएगी, वो आती नहीं है, गलेक्जा और उसके भी बड़ी समस्या हो जाना तो दूसरा गाना गाते हैं एक बार आजा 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 आती नहीं तरहें करें बड़ी समस्या है यह अमेरिकम्जो और यूरोपियंस लिए आप ये समस्या अपने शरीप में मत लाओ मानि कब जियात मठ ओने दो अंसिपेशन मت होने दो मानि ठेटा पानी मत पियो पानी फिर कैसा पीए हलका गरम पानी पीते रहो अगर जेन है तो बहुत अच्छा अजेन है तो पी पानी पका उवा मानि गरम किया उवा पानी ही पियो ठोड़ा गुन-गुना रहे तो बहुत ये अच्छा और चौथा सूत्र है सवेरे उठत ही सबसे पहले पानी पीओ चाय से पहले पानी किओ कितना पी है पीन गिलास पीलो रिना प्यास के पीलो ठोड़ा घूद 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 घंके पीलो तो रात बर आप सोए, मुँ में जो लार बनी है ये बहुत दीपती है, ये अंदर जाए तो बहुत अच्छा है। इसलिए सुवे उस तरी पानी पीनी का नियम है। पाच्वा नियम है खाने को चबा चबा के खाओ, इस भी बार चबाओ जितने आपके दाथ। 22 दाँते हैं तो टाँते हैं तो 32 लार चबा। by जाय कोई क्या करने जीरिया मेरे हम लारत आथू just सिस्टम है तो फे सिस्टम में खाना मत खाइए खड़े-खड़ें मत खाइए खाना प्लेक में लेकर जमीन पर बैट के खाइए वह बाद बार आप जमीन पर बैट के खाने लगेंगे वो भी आपकी नगलबें के करने लोखी अब बोले जलीस व्याधें कि जबर premi पोल्इप यू सोगा जै इस पर्फिक के अरिया हो आपने डाइनिंग और जो किसी काम का मुझा डुनिया बुद्धी लगाओ नो कुछ यापनी बुद्धी लगा इतना एरिया कवर करके रखा इससे अच्छा डाइनिंग टेबल ना रहे तो वो एरिया का कुछ तो उपयोग होगा बैठने में काम आएगा तो आप बोले कि अब तो खरीद लिया डाइनिंग टेबल अब क्या कर सकते हैं तो मेरी बात मालो उसके पाओं काट दो डाइनिंग टेबल के तो तुरंट नीचा हो जाएगा उसको पट्रे की तरह से इस्तेमाल करो जमीन पर बैठ के उस पर ठाली रखे जो आप बोलो जैसे सुखासन में बैठ ते आलती पालती मार्ट कुर्सी पर बैठ जो फिर खाना खाते समय महत्तु की बात है जो जाननी चाहिए वो यह कि हमारी जो नाभी है ना इस पर धरती का सेंटर ऑफ ग्रेविटी रहना चाहिए नाभी पर यह तभी संभव है जब आप जमीन पर बैठे रहे खड़े होने पर सेंटर ऑफ ग्रेविटी डायप्रांप के आता है नाभी पर अगर प्रत्वी का गुरुत्वकर्शन है तो नाभी एक दम सेट रहे और खाना खाते समय नाभी सेट रहे तो जठर अग्मी सबसे जास्ति प्रभी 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 इसलिए दूद और दही कभी साथ में खाना उड़की दाल और दही कभी साथ में मत खाना दो तूटने वाली दो दाल जिनको दूदल कहते हैं उनको दही के साथ मत खाना खाना ही हो तो दही को गरम कर लेना फिर खाना कभी भी कादा माने प्याज और धूद साथ में नहीं खाना कभ की जिन्दगी में रोग आने ही वाले नहीं और एक छोटी सी आकरी बात दुपहर का खाना खाएं तो बीस मिनट विश्रांती जरूर लें रात का खाना खाएं तो दो घंटे बाद विश्रांती लें तो ज्यादा लेफ्ट साइड में आप करबड रखते सोएं ये राइट उपर रही लेफ्ट इसको बाम खुख्शि के कबिए कभी विजन नहीं बढ़ेगा पेट नहीं बढ़ेगा जो सीधे सोएंगे तो पेट भी बढ़ेगा वजन भी बढ़ेगा और रात को आप सोएं तो दो घंट ब और जो थोड़ी भद बिमारी आज है आप यह नियम इमानदारी से कबसे शुरू कर दो तीन महीने बाद आप खुज बताना आपकी बीमारी बीना दवा के फोकट में थी बो रहे हैं इसलिए मेरा टार्गेट है अमेरिका की दबा नहीं दिखे इसके एक दबा उसकी लड़िके यह तभी संभवे जाओ आप स्वस्त रहें और स्वस्त रहेंगे तभी सुखी रहेंगे इस भावत सुखि यह सुखि न निरोगी होएगे न कोई सुख नहीं लग हैं कोई सुख नहीं आपके पास लेकिन शरीर के लुग नहीं है आप बहुत सुख जो है शरीर मेंसे उपजता है मन बुद्धी के कर्म के आधार पर पैसे से सुख नहीं खरीडा जाता और ना कहीं मिलता है तो आपके अंदर से उचे संतुष्टी है तो सुखी होगी और संतुष्टी होने का एकी आधार है निरोगी रहे तो मेरे दो उद्देश हैं अमेरिका को पैसा ना जाए उनकी दवा ना बिके आप सुखी हो जाए स्वस्थ हो जाए और घर में रसोई है ना इसमें सैकुणों दवाएं हैं उनका उपयोग कर लो ना मैंने दूरी बताया मैंने आपको धनिया आपको दीना ये सब छारी हैं ऐसे ही अमली ये दवाएं हैं कुछ दवाएं जो बहुत कॉमन है जो आप रोज इस्टमाल करो बहुत अच्छा एक हमारे रसोई में दवाएं जिसको अजवाईन कहते हैं गुजराती में अजबू कहते हैं ये बहुत ही अद्बुत है किसी को भी acidity हो hyper acidity हो अजवाईन को भूल लो तबे पे थोड़ा काले नमक के साथ फंकी ले लो तीन दिन में ही acidity कोतम कर और यही अजवाईन बहुत अच्छी है अगर किसी को constipation हो गया हो कबसियत हो तो गुण के साथ अजवाईन खालो एक ये दिन में constipation release कर दो ऐसे अजमाईन के जैसा जीरा है वो भी आपके पेट के acidity को कम करेगा आपके घर में नमक बदल दो आप blood pressure की बीमारी चली जाएगे कौन सा नमक खाएगे, सेदा नमक खाओ काला नमक खाओ, ये iodine नमक बन कर दो तो आपके high blood pressure की तकलीफ ही, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपके पास साधरन साधरन सी हैं, इनका आप उप्योग कर लो बीमारीयों से बच लो दमाओं के पैसे कम हो जाए, खर्चोना देश्ची सुरक्षा बढ़ जाए उससे और देश का फोगत जादा लोगों का सुख और संब्रती बढ़ जाए ऐसी मेरी भावना है शुरू हुआ वहां से और अन्त यहां पर है जीवन को थोड़ा सरल, आसान हिंदुस्तानी, स्वदेशनी, भारतिय बना पहले भी में दस्तालों का लिया था भारतिय भाशा, भारतिय भूशा ज्यादा इनका उप्योग करो विदेशी भूशा माने विदेशी कपड़े विदेशी भोजन, बनी पीशा बर्गर, हॉट डॉग, कोल डॉग, चाउवील मत खाओ, इंदुस्तानी भोजन ज्यादा करो विदेशी भजन जो विदेशी गाने हैं मत गुनाओ, मत गाओ, मत सुनो स्वदेशी गाने गाओ, स्वदेशी भजन सुनो जितना बले, तो उतना आप करो तो देश अपने आप करेगा हमारे याँ एक कहावत है महाजन, येन गता, सेपन्था मने जिस रास्ते बड़े लोग चल पड़ते हैं समाज के बाठी लोग उसी तरफ चलने लगते आप सब महाजन लोग हैं मने श्रेश लोग हैं आप इस रास्ते चलेंगे, नीचे वाले अपने आप चलेंगे मने मुंबई में देखा करोड़पती लोग जब से लिम्ड़ा का दातन करने लगे रोगपती लोगों में भी दातन शूर कर दे और मुंबई में हर साल दातन की विक्री बढ़ गई कॉलिट की विक्री घट रही लापों लोग रोजगार पाते हैं मुंबई में जो दातक बीचते सड़क पर या तो रेलवे प्लैट्सपॉम पर तो हम कर सकते हैं हमारे सामने ये है आदर्श है देश को खत्रे से बचाना है और आपकी वही भूमिका है जो सैनिकों की होती है सैनिक सीमा पर खड़े होकर शत्रू से देश की रक्षा कर रहे हैं आप देश के अंदर रहे कर जो शत्रू आ रहा है उससे देश की रक्षा कर रहे हैं ऐसी भामदा के साथ आपका आबाद आपने बड़े ध्यान से सुना बहुत आबानी हूँ दूसरों को ये बताएंगे औ और दो आधानि रहाूँ चुछा ये इतनी बातें मैंने कही हैं दवाओं की और करता ये किताबियों भी लिखी हुई हैं पीछे आप ले लेना ज़ाठा कारीकर्टा निलप्र उसके अश्चान घुर्दयम के जो दस सूत्र दिये उनके और ज्यादा सूत्र पढ़नीयों तो वो भी किताब है अपने शरीर को जितनी भी बीमारिया होती है चर्म रोक की कैसे दूर करें घरकी दमाओं से वो भी किताबे हैं आप ले जाएं कभी भी मैंने किसी किताब पर कॉपी राइट नहीं माना है आज भी कहता हूँ कोई कुछ पर कॉपी राइट नहीं है सब को कॉपी करने का राइट है आपको अच्छा लगे तो मेरा नाम निकाल कर अपना छपा लेना अपने नाम से किताब बना लेना और जो कुछ मैंने बोला है इसकी सीडी भी है पहले तो कैसे थी अभी सीडी है 40 गंटे की ओडियो सीडी है वीडियो सीडी है आप ले जाएए कॉपी करकर के लोगों को बताएए ताकि ये विचार जल्दी से फैले और लोगों तक ये दूर तक पहुँचे तो शायद चेतना जादा हो और चेतना बढ़े गी तो देश जरूर बहतर होने वाला है आजादी बचने वादी है सब्धिता और संस्कृपी रहने वादी है भारत देश के बारे में एक विशिश बात तुझे मैसूस होती है वो ये कि दुनिया का ये विशिश्च देश है विशिश्च का क्या है एक हजार साल विदेशी हमले इस देश पर हुए किसी देश पर नहीं हुए फिर भी ये देश जीदित है इसकी सब्धिता भी बची हुई है संस्कृती बची हुई वरना दुनिया के देश कपके मिट गए और खतम हो गए हम अभी भी बचे है क्योंकि हमारे पास धर्म का आधार है संस्कृती का आधार है सब्धिता का आगे भी ये देश बचेगा क्योंकि पहले भी ये देश बचा है धर्म और संस्कृति की ताकत से आगे भी बचेगा आप सब उसमें महत्वों और भूमी का निभाएं यही मेरी आपसे निवेदन है यह पूरा अभियान देशवर में मैं चलाता हूँ इसके लिए फंड सिक्के करने के लिए खादी मैं बनाता हूँ खादी के बिक्री से कुछ पैसा आता है तो यह अभियान चलता है हमारे कारिकरता हूँ की बनाए कुछ खादी है आप खरीदेंगे तो मुझे थोड़े से फंड से लेगे पुस्तके और सीडी खरीदेंगे तो आप कॉपी करके दूसरों को देए उनको लाब होगा खादी खरी देंगे तो थोड़ा मुझे भी लाब होगा क्योंकि हमारे काम के लिए थोड़ा पैसा उससे हम जुटाते सौ रुपए की खादी आप मेली तो पंदरे रुपए उसमें से हमें मिलेगा पूरे साल में हम कुछ लाख रुपए ही खादी बेच कर जो फंद से कट्था गरबते उसी से ही काम चलाते आगे कुछ बड़ा काम करने की इच्छा है जैसे वरत भाई में का एक टीवी चैनल मुझे शुरू करना है क्योंकि ये को कुछ डॉकुमेंट्स मैंनों दिखाए ये टिप्स ऑफ दा आइस लगे ऐसे हजारों जो आपकी आँखे खुल देगी आपके ज्यान चक्षु खुल जगए इन वो टीवी पर आएं उसके लिए चैनल चलाना है उसके लिए कुछ पंज सिकटे करने है काम में लगा हूँ जिस दिन होगा ये व्यवस्ता उस दिन चैनल भी शुरू होगा अक्वार भी चलेगा मैगजीन भी लिख लेगी मेरा एक ही उद्देश है एक ही धे है कि ये देश को फिर से सोने की चुडिया बनाना है भूत काल में ये देश सोने की चुडिया था भविश्य में भी सोने की चुडिया बनाना है वरतमा निस्ता सुधार ना है पदलना है तो उसी काम में लगा हूँ आप सक्वी मेरे सहयोगी बने के तो अच्छा होगा बरत भाई में मुझे आज सुवे प्रस्ताव दिया कि आप एक भारत कता कहिए जिसमें ये सारे दस्तागे एक बार लोगों के सामने आए आप चाहें तो 6-7 दिन की यही पर आयोजित हो सकती है मेरा एक फाइदा उसमें हो जाएगा कि उसकी सीड ही बन जाएगी तो भारत के करूरों लोगों तक मिल जाएगी आपका ये फाइदा होगा कि वो दस्तागे आप इस्क्रीम पर इसी पर ऐसे देख पाएगे चाहें तो आयोजित करिए नहीं तो कहीं कोई दूसरा शोहर करेगा आभार बने बाद जादा से जादा स्वधेशी पसक्रीम पाउप्यों ताकि भारत का जो पैसा है देश में दूसरा मेरा निवेदन है कि भारत के खत्रे पैदा हुए सुरक्षा के इस तरह पर एक खत्रे पैदा हुए सब्सक्राइब में से जो डॉकुमेंट्स निकलते हैं वो MPs लोगों की मदद से निकलते हैं क्योंकि मैं तो संसक्राइब में जा नहीं सकता तो MPs हैं बहुत सारे जो में परचित हैं जो मुस्से साहन भूती रखते हैं तो कई MPs लहां से देते हैं और यहों आर्काइब्स हैं इन वेसे डॉकुमेंट्स लेने के लिए उनके बहुत हायर अथौरिकी इसके ऑफिसर है उनसे सब्सक्राइब में पड़ते हैं उनको कॉंफिदेंस में लेना पड़ता है कि मैं इनका मिस्यूस नहीं करूँगा इसे कि दोकुमेंट्स लागर यह बहुत निकलता है फिर इनको छांटना पड़ता है क्योंकि डॉकुमेंट्स है वो एक तरह का रोमाटीरियल है जैसे डॉक्प्रेशल आपके घरमें हम बैंगल आ पैंगल रोमाटीरियल अब भाजी बनना है तो तरह से उसको समारना पड पर उसमें मसाले डालने पड़ से हैं और बहलना पड़ता है ऐसी दॉक्यमेंट्स के साथ होता है यह एक करबाने आपके सामने में प्रश Elon चलता हो तो इस पर बहुत काम करना पहता है मुझे हैं साथा है कि आजकल का जो हमारा समाज है आप जैसे लोगों का समाज ये थोड़ा rational है rational जो society होती है वो जल्बी किसी चीज़ पर विश्वास नहीं करती और थोड़े हम logic logic में ज़्यादा चलेगे है rationality और logic ये दो हमारी हमारी किछले किसान में बड़ा है बड़े लिखे लोग बिना logic के कोई बात हम मानेंगे नहीं और बिना rational के कोई बात स्विकार करें नहीं इसलिए मुझे ये सारा काम करना पड़ता है वरना साधरन हिंडुस्तानी जो है सड़क पर ठेला चलाने वाला दिक्षा चलाने वाला वो कहता है आप ये क्यों इतनी मगजमारी करते हैं हम तो आपकी सब बात माते हैं आप जो कहते हैं वो ही सही जो साधरन खेलूट है साधरन भाजी विश्नवारी तो मैं कहता हूँ आप कैसे मानते हो मेरी सब बाते सही उनका आप अपने लिए तो कुछ कहते नहीं जो आप अपने लिए कहते तो हम मानते के ये गलत है तो साधरना आर्मी IDZ का इतना भोला और सीधा है कि वो कहता है आपने जो कहा सब सही है फ़िपसी बोला के बारे में मैंने कहा कि ये जहर है तो उसमें मानी लिया कि जहर है इन पढ़े लेगे लोगों के लिए प्रूफ करके देना पड़ा कि वो जहन है और उसमें छे साल लग गए एक लेबरेटरी रिपोर्ट फिर दूसरी लेबरेटरी फिर तीसरी लेबरेटरी लास्ट जो रिपोर्ट आई थी वो सुनीता नराई रिपोर्ट थी जो आपने देशी होगी टीवी के उसके पहले पांच रिपोर्ट आ चुकी थी तो ये है अब इससे तो बच नहीं सकते हैं तो इसलिए थोड़ा में करता हूँ कि भारत का जो पढ़ा लिखा वर गया और उसको ये गॉद्विमेंट से थोड़ी जो सेंस्टिविटी आती है तो मेरा काम सार्थ होगा और उनका सेंस्टिविटी देश्चिलिये बड़ा काम कर सकते हैं आप में से कोई एक व्यक्ति अगर सेंस्टिविटी होता है तो वो देश्चिलिये संपत्ती बन जाता है वो दूसरा राजी रिक्षित हो सकता है वो डिगरी का फर्फ होगा वो एक डिगरी का हो सकता है वो सो डिगरी का हो वो दो डिगरी का हो सकता है, नहीं सौर डिगरी का अंतर है, लेकिल वो उतना ही संसिटाइज हो सकता है, जो तना में हो, तो डॉकुमेंट के पीछे एक ही काम करती है, ताकर, कि दूसरे को हम संसिटाइज कर सकते हैं, क्या, कन्मीज कर सकते हैं, अगर वो काम हो पाया, तो इ तो हमें यह जानना है कि आप इसी कुछ ट्रेनिंग है और पूरे पारफरस में बहुत से लोग इसाम में जूटे और जल्दी से जल्दी आपके जिजों को आप यहां पर पस्तूप कर रहे हैं वो ज्यादा से ज्यादा आप लोगों को विस्तूप पहुचा एक सब्सक्राइ कोई ओफिस भी नहीं था और यह काम ऐसे होता था है कि वर्दा में सेवाग्राम नाम का इता हुए वर्दा जिल्दे वो गाहों में गाली जी का बनाया हुआ इक आश्रम है उस आश्रम का एक छोटा सा हिस्सा मुझे मिला गुए था क्योंकि मैं उस आश्रम के ठ्रस्कियो इतना बड़ा हिस्सा मिला हुआ था तो उसी को मैं ओफिस जैसा मानता था लेकिन थोड़े दिन में उस आश्रम में प्रॉब्लम आ गई आश्रम में क्या प्रॉब्लम आई कि सोनिय गांदी ने उस आश्रम को ग्यारे लाक रुपए दान किये परसनल एकांट से तो मैंने आश्रम की लोगों के सामने बहुत विरोद किया इस तो उन्होंने का आश्रम को अच्छा करने की पैसा ले रही है तो मैंने का गांदी जी की आत्मा की आप भत्या करेंगे तो गांदी जी ने बिर्ला जी का पैसा ने लिया इस आश्रम में आप जानते हैं कहानी आश्रम क किस के फैसे बनेगा तो कांग्रेस के जो 25-25 पैसे देने वाले मेंबरें है चमली मेंबर्शिप शुरू किया कज वर मेंदर तो पच्चीस-पच्चीस पैसे मैं रुपई कटिपर कुसंने गांडी जी नहीं उसमें के चैनल के तू आया हो, हो सकता हो ISI का पैसा हो जो किसी चैनल से इस आश्रम में आये, तो यहां की पवित्रदा खतम हो जाएगी, तो मैंने गिरोध किया तो आश्रम वालों को खराब लगा तो मैंने सोच रिया कि अभी यहां अपना आफिस नहीं रखना फिर अपना ओफिस बनाने के लिए जैसा आश्रम का इंसिट्यूशन ख़़ा करने का काम शुरू किया, अभी इश्वर की क्रपा से वो इंसिट्यूशन की बिल्डिंग बन भी है 10% काम उसमें बागी है 7,500 स्क्वैर फिट कंस्ट्रक्शन हुआ है दू माले के विल्डिंग है आश्रम से बिल्कुल नस्धीत मैं है और वो भी विल्डिंग मैंने ऐसे ही बनाई है किसीने 10 रुपए दिये किसीने 50 निये किसीने 100 दिये किसी ने 500 ऐसा करके वो बिल्डिंग बनी है अभी शायद वो अप्रेल 6 तारीट तक पूरी हो जाएगी 6 अप्रेल को पूरी पढ़वाती है आप जानते हैं भारत का नया साल शुरू होता उसी दिन से वो बिल्डिंग का ओपनिंग हो जाएगा और उस दिन से लगातार मैं उस बिल्डिंग में कुछ शिविर करूँगा और वो शिविर इसी बात के लिए करूँगा कि कुछ दूसरे राजी विश्चित तयार दे क्योंकि अब तक मैंने जितना पढ़ा है, जाना है, सीफा है जो डॉकुमेंट्स इकटे किये हैं मेरी योजना है कि अगले सामी ना डेर सामी अंदर जादा से ज्यादे 2 सामी ऐसे सौसे डेरसो राजी विश्चित बन जाए कुछ गुजराती, कुछ मराती, कुछ कना और वो अपने काम पे लग जाया, गाओ, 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 गाओ से जाना लोगों से ये सब बाते करना वो मेरी तयारी है वो मेरी कोशिश है अब इसमें अगर बिवर्ण सो नहीं होए तो सो तो होई जाएंगे ऐसा मुझे लगता है और इनका सेलेक्शन भी मैंने करना शुरू किया है कि कौन-कौन लोग हैं जो इसमें लगेंगे तो उनका एक ही क्राइटेरिया मैंने रखा है कि जो अगले 15-20 साल तक काम कर सकें बिना किसी दवाओ के ऐसे लोग मुझे चाहिए अब दवाओ कहीं तरह के हैं जैसे परिवार का दवाओ तो ऐसे मुझे कारिकरता चाहिए जिनके परिवार का दवाओ ना हो माने अविवाहित हों और 15 साल देश को देने के लिए तयार हो कोई 15 साल नहीं देगा तो 10 साल देश को देने के लिए तयार हो माने 20-20 साल की उपर में हो और कहांगे ठीको दस सालन देश्चे लिए देंगे आप जो चाहो हम वो करेंगे बत्तीस परतीस साल के बाद अपना परिवार बसानेगे फिर सामानी जिंदिगी जियेंगे ऐसे कुछ कारिकरता हूं कि खोज में मैं लगा हूं और ऐसे कारिकरता भी चाहिए मुझे कि जो पैसे से इतने समर्थ हों जिनको भुखमरी की समस्या ना हो क्योंकि वो आएंगे और देश्चे लिए काम करेंगे तो कोई मेरे पास ऐसी विवस्ता नहीं है कि मैं उनका स्काइपन दे सकूँ या मानदन दे सकूँ तो मैं यह जरूर देख लूँगा कि उनके परिवार में इतनी संपत्ति और धन जरूर हो कि वो उस बेटे या बेटी को दसाल के लिए स्पेर कर सके या तो खेती हो या तो कोई बिसनिस हो या तो कोई इंडस्ट्री उनकी चलती हो तो ऐसे मुझे संग्रुत शानी और परिवार के दवाओं से मुफ्त सौडिर्स को लोग चाहिए अलग अलग बाशाओं में आपको कोई मिले तो हमें दीजे तो इसमें आपके कोई स्पेशल कॉमेंट्स भी एक है मेरा एक ही कमेंट है कि आप में से कोई गी अगर शेयर मारकेट में काम करते है माने इंवेस्ट कर रखता हो तो तीन से चार महीने में उसको बेज़ कर आप निकल आए है नहीं तो बहुत बुरी हालत बने जा रही है शेयर मार्केट की शेयर मार्केट में इतना सारा डॉलर पंप किया हुआ है जो पूरा आर्टिफिशल और पोटेली रिफ्लेशनली लेवल पर है रियलिटी में शेयर मार्केट का ये ग्रोथ नहीं है जो 21,000 पॉइंट पे आपको दिखाई गया है ये शेयर मार्केट में जो विदेशी डॉलर इस समय आया है वो एक ही कारण से आया है कि डॉलर पिछले हैं डेड़ साल से आप देख रहे हैं लगातार तूट गा और ये बिड्रो करेंगे जब डॉलर और प्रोटेगा अभी तो 38 रुपए है या 49 रुपए अभी आप देखना दो दिल महिले में ये 30 रुपए पे आसपास आजाए सरकार कितना भी ताकत लगा है इसको रोपने की कारण में जो बताने जा रहा हूँ है कि दुनिया में तेल बेचने वाले देशों ने सब्दाम हुसें की बाद उसके मर्ने बाद मांग लिया है जब तक जिल्दा था कोई नहीं माना अब मरने के बाद उनको समझने आ गया 53 तेल बेचने वाले देश हैं इनको ओपे कंट्रीज कहा जाता है इनका एक जर्नल मीटिंग अभी हो गया साओवी अरब में जिल्दा में उन्होंने तै कर लिया है कि हम अप्रेल या मई तक डॉलर में तेल बेचना बन कर देगे अप्रेल या मई तक 15 अप्रेल का कारगेट उन्होंने फिक्स किया जो 15 अप्रेल तक डिनिया में कोई बड़ी घटा नहीं हुई तो वो डॉलर तेल बेचना बंद कर देगे वो कहेंगे कि हम लोकल करेंसी में या तो तेल बेचेंगे नहीं तो यूरो डॉलर में बेचेंगे जिस दिन यह हो गया उस दिन डॉलर को जमील बिगिरने से कोई भी बचा सकता इशू भी आ जाए तो नहीं बचा सकता इसा मसी भी उतरा जमील पे और अमेरिका के साथ खड़ा हो जा तो भी डॉलर डूपने से वह नहीं बचा पाने और इतना बुरी तरह से अगर डॉलर क्रेश हुआ तो यह जित्मी कंपनियां आप देख रहे हैं और इंट फाइनेशल इंवेस्टर यह सभी उड़ंचू होनी आज है और यह उड़ंचू होने तो मार्केट तो क्रेश होना है एकी सजार पॉइंट का साथ जार पॉइंट की आ सकता और आप लोग फिर दूबें उसमें क्योंकि आप जैसे जो भी दूपते हैं मैंने किसी बड़े शेयर ब्रोकर को आज तक दूपते नहीं देखा जो दूपता है वो इंवस्टर है और छोटा इंवस्टर जल्दी दूपता तो आप में अगर थोला बहुत लगा रखा है तो तुरंट मिकाल लीजे इस समय आपके लिए बहुत अच्छा मुँका है कि कैश करके निकल जाई है 21,000 पॉइंट से जादा आ और आपको क्या चाहिए काफी कुछ इसमें आपको बेल हो चुका होगा पचास रुबए का कोई शेयर खरीदा हो तो आज पांच दूर का तो होई गया होगा तो देश बाच के निकल आगे पिर आप बोलें पैसे का क्या करें पैसे को बैंक में मत रखें क्योंकि बैंक का इंट्रेस रेट भी दूबेगा बूरी पैसे तो जैसे आपके हाथ में पैसा आ जाए तो सोना खरीद के रखेंगे क्योंकि सोना ही है जिसका भाव अभी एक सीन साल चार साल चल नहीं है क्योंकि जब दुनिया में डॉलर तूपे रहा तो सब लोग डॉलर बेशिकर सोना ही परीद में आगे तो सोना जितना उपलब है उसमें उपलब का और कम होगी तो मार्केट में भाव गलम है तो सोना हो जगता 20,000 रुकर का 10 ग्राम हो जाए तो सोना खरीद के आप रख लिए चानी खरीद के रख लिए प्लैटिनम खरीद के रख लिए एक्सस मेटल में इंवस्ट करें और जो मिलती हो कहीं भी एक एक और फाँच एकर दस-एकर बीस एकर तुरmost खरीद लिए जहां मी मिलें भारत के किसी छोटे से छोटे गाओं में मिलें माहें के यह बद देखिए के वो जमीन पत्थर वाली हो इनày हो तो सोनों कि है उसके बाद रप Uh स्के आप इसका मढकेको हो जाएगा और आपकी चीमत आप वस्की नई हो जाएगी या तो सोने चान्दी मार्केट का बिलकुल भरोसा नहीं है ये मई में इसलिए ठूपने की दो संभावना एक तो मुझे दिक्रार सरकार गिरने जा रहे हैं भारत की मनमुहंसी गिर जाएंगे जादा से जादा दो मईने भी नहीं लगेंगे और दूसरा ये ओपे कंट्रीज अपना तेल नहीं बे भूसना भी नहीं चाहिए तो आप जैसे लोगों को अहां भूसना ये मेरा ओपीनियन है आपको अच्छा लगे तो सुकार करिये नहीं तो भाई तक इंतजार करिये फिर आप रोने के लिए राजी दिश्ट को बुला लेना तो राजी भाई आपको बूल के गए थे हमने अब हम क्या कर सकते हैं तो है आपको थोड़ी सांतोना देने आजा होगा इससे ल्यादा में बहुत कि नहीं कर पाए दमकिया तो बहुत आई अभी भी आती है सबसे ज़ादा धनकी पैप्सी कोका कोला से हाती है क्योंकि ये अभ्याण हमने शुरू क्या उसम्ने सबसे ज़ादा मार अगर पड़ी है तो पैप्सी कोका को नकी पड़ी है कि इनके किसी भी फैक्ट्री में चलिए जाए। इंगुस्तान में उत्तर डक्षन को सब फैक्ट्रियां बनने जैसे हैं वो फैक्ट्री में काम करने वाले वर्कर कहते हैं कि हम सब्ड रसे शाम तक क्रेट धोते लाटे-, फरिशान होते पेपसी कोप का तो बाजा बजाई दिया है क्योंकि विक्री इतनी कम हो बापी में आप देख लो बहुत सेल कम हुई है और इसके बद्लियों में जो सेल बड़ी है वो फ्रेश जूस की सेल कह बड़ी है गन्य का रस, शेलडी का रस, मुसम्नी का रस, संत्रे का रस छोपी छोपी जगे और चूपी रस की दिमान बड़ी है तो उसकी सप्लाई बड़ी है सप्लाई बड़ी है तो रस की कीमत भी गिरी है बेले दस रुपए गिलास ताब फांच रुपए गिलास दें जाता है ये भी हुआ तो ये खुशी की बात है और इसका सारा पैसा खेलतों को जा रहा है इसका मुझे अनिम्ड है ऐसे ही कॉलिक की सेल फंटी थृ परसें टाउन होई है पिछले दस साथ और कॉलिकरट वाले इतने परिशान है वो मुझे बताते हैं कि हमारी जो मीटिम होती है तो एक ही विशा होता है हाउ टू हैंडिल गाजी अईख्ष्ण अनकी चेर्मेंसी जो डिरेक्टर्स की मीटिम होती है उसका विशा ही है हाउ टो हाउ तो होगजे handle करना चाहते हैं वो offer करते हैं तो मैं उनसे एक ही बात कहता हूँ कि मुझे आप खरीद नहीं सकते हैं क्योंकि मेरी कीमत नहीं है और वैसे मेरी कोई कीमत नहीं है साधर आप में तो उनसे हर बार ऐसे ही कहके बात खतम होती है फिर मैं उनसे कहता हूँ तो तुमको मेरी कौन सी वात है जो सबसे जादा पूंच करती है तो वो कहते हैं कि अगर लोग इसको गंबीरता से सुन लेगे तो हमारी ताकत नहीं कि हम कॉल गेट पुछपा है इस देश में किसी नहीं तो उनकी सेल गम हुई है हिंदुस्तान लीवर वाले मुझे बोलते हैं कि आपने दस साल में हमारी 26 पड़क मार्केट से आउट करा दे बोल बोल कर बोल बोल कर उनके कई प्रोड़क्ट हैं जोनोंने विड्रो कर लिए मार्केट से क्योंकि अब बिक्त नहीं हिंदुस्तान लीवर में एक दिन मुझे कहा कि हमारी सेल 98 में टोटल 14,000 करोड़ की थी अब वो कहते हैं कि 10 साल में हमारी सेल 9,800 करोड़ की है इतनी कमी है जबकि उनके पास advertisement के लिए हर एक कोई है एश्वरे रॉय भी है जो उनके लक्स का दहरात करती है सुष्मिता सेल भी है मादरी दिक्षिन भी है सब है उनके पास फिर भी उनकी सेल वो बढ़ाने का तो वो कह रहा है हमें विट्रो करना पर तो उनकी सेल में कमी है कई मर्टिनाशनल हैं तो दवा बेचने के लिए आये तो भागते चले गए तो ऐसे दस साल में कुछ रिजर्ट तो दिखाई दे रहे हैं और कुछ ऐसे भी रिजर्ट दिखाई दे रहे हैं कि कई घरों में लोगों ने कहा है कि हमने आपके सलाम यस अंकल्पी लाता है वह आज तक हम पालिन करते हैं पेपसी में कीपे कोप में कीपे तो इस तरह का कुछ असर तो हुआ है लेकिन मैं इससे संतुष आई न क्योंकि भारत इतना बड़ा देश्व इसके लिए यह असर बहुत तरह है आप जिसे बोलता है कि भी भार की कंपनियां जो बना रही है जो भी कर रही है जिस तरह के प्रोड़क्स बन करते हैं काफी विदेशी कंपनियों को बगाने के लिए योजना बना रखें और ब्लूप्रेंट घर्पोड़ा मेरा ये है कि जो कंपनी यहां आए आते समय उसमें जितना पैसा भारत में लगा है जिसको हम अर्थशास्त्र में कहते हैं इनीशियल पेड़ अप केपिटल उसका मेरे पास पूरा हिसाब है पेट्सी कोला का इनीशियल पेड़ अप केपिटल क्या है कोका कोला का क्या है, कॉल गेट का, क्या, इंगुस्तान लीवर का तो जितना उन्होंने बाहर से पैसा लाकर भारत में लगाया ये पैसा हम उनको वापस देंगे और उसकी जो ओनर्शिप है वो हम उनके हाथ से ले लेगे MA बन नहीं होगी, कारखना बन नहीं होगा ओनर्शिप चेंज लोगा और वो ओनर्शिप फिर किसको देंगे तो रिलाइंस को नहीं देने बाहिब उसके दूसरा ब्लूपरिंट मैंने बना रहा है कि उसकी ओनर्शिप को पहले हम कहेंगे कि जो वहाँ काम कर रहे हैं वो ही ले ले जैसे कहोगा कि इससे वो प्रकास दाने क्योंकि डॉक्युमेंट्री एविडेंस इनके पास में है जो स्पुपट है और ये अगला पांच मिनट साथ मिनट दस मिनट आपको हिलाएगा जरूर कि ये इंडिया और लीज हम कैसे लीज पे हैं हमारी आजादी क्या है एक सक्सक्त पे वो उसके प्रकास दाने क्या है क्या है कि जो पंद्रेगास तो एक समझोता हुआ पंडित नहरू और मांट वेटन के बीच में वो समझोते का नाम है transfer of power agreement नाम है उसका transfer of power agreement वो एक agreement के नीचे पंद्रेगास चोटे चोटे समझोते हुए शर्त हैं तो अंग्रेज कह रहें कि ये मानोगे तो हम आजादी देंगे ये मानोगे तो आजादी देंगे ये मानोगे तो आजादी देंगे तो ये आजादी अंग्रेज जो द्वारा दी गई है हमने ली नहीं है क्योंकि आजादी लेने वाला जो वर्ग था वो 1947 तक खतम हो चुका था आजादी लेने वालों का वर्ग था भगत सिंग का उधम सिंग का, चदरशेकर आजाद का आश्पाक उल्ला का, अत्यादोपे का नाना सहाथ पेश्वा का ये लोग थे, लोग माने तिलक का ये माने थे कि हम आजादी लेंगे लड़ कर लेंगे, जगड़ कर लेंगे और अंग्रेजों को मार के बनेगे दुरभा कि इस देश का ये हुआ कि 1947 तक इनमे से कोई नहीं बचा ना भगत सिंग, ना उदम सिंग, ना चन्द शेकर, ना कोई तो फिर जो बचे, वो सम्मीडियोकर किसम के थे मीडियोकर शब्दात अच्छे से समझते तो इन्होंने अंग्रेजों को भगा के आदिली है, ऐसा नहीं अंग्रेजों ने कुछ दया के साथ और प्रेम और करोना के साथ आजा दी दी है जिसको वो किसी भी दिन वाफस ले सकते हैं, ये है समझता जिसको ट्रांसफर ऑफ पावर एग्रिमेंट पे लिए इसके सारे डॉकुमेंट्स लंडन में है, हाउस अफ कॉर्मेंस की लाइबरेडी में कुछ इस्सा उसका मैं भी, मेरे पास भी है लेकिन पूरा नहीं मेरी कोशिश है कि ये भारत में सारे डॉकुमेंट्स आ जाए एक बार मेरा दिल है कि टीवी पर खोल खोल के सब को पढ़ाया जाए तो देखो ये क्या लिखा नहरू जी है, क्या कहा है, मौंट बेटेंट तो मौंट बेटेंट के शब्दों में और अंग्रेजों की भाशा में मैं अगर कहूं तो इंडिया इस ओन लीज फॉर नाइंटी नाइन इस लिए आज साल की लीज पर है आपका देश लिए आनवे साल जिस दिन पूरे हो जाएं अंग्रेजों की अवकात है कि वो आप से वापस ले सकते और चूँकि ये लीज का सारा खेल है इसलिए आज तक भारत के किसी भी प्रधान मर्पुरी में हमारे कानून बदले नहीं जो अंग्रेज बना गए वैसे के वैसे ही नहीं साथ इंडियन इंकम टेक्स एक्ट अंग्रेजों का बनाये हुआ आईपीसी इंडियन पीनरोड अंग्रेजों का, सी आरपीसी अंग्रेजों का, सी पीसी अंग्रेजों का, इंडियन एजुकेशन एक्ट अंग्रेजों का, लेंड एक्यूजिशन एक्ट अंग्रेजों का, इंडियन सिटीजन्शिप अक्ट अंग्रेजों का बनाये हुआ ह आज तक उसको इनो ने मैंटेन किया है, इसको बदला नहीं है, और इससे भी जादा खतरना किस्ति है, इंग्लेंड की महारानी, कभी भी हिंदुस्तान आए, तो उसको वीजा की जरूरत नहीं है, बिना वीजा वो भारत आ सकती है, क्योंकि आप उनकी प्रॉपरटी है, पास़ोट भी नहीं लगता, यूरोप में, बिना पास़ोट के वो जा सकती है, लेकिन भारत आने के लिए उसको भारत सरकार की कर्मिशन की जरूरत नहीं है, वो कल फोट खाके भारत के प्रधान मंत्री को कहे कि मैं भारत आना चाहती हूँ, तो किसी प्रधान मंत्री में दम नहीं है ये कहे कि नहीं आप में तरिया अब मैं एक गटना सुनाता हूँ इंद्रकुमार गुज्राल इस देश में प्राइम मिनिसर थे और जलियाँ वाला बाग हत्याकांड का एक महत्वकूर साल आया था उस समय जलियाँ वाला बागत्या कांड आप जानते हूं नहीं 119 में हुआ था तो उसका एक महत्वपूर साल आया था उसी समय रानी ने कहा कि मैं आना चाहते हूं तो इंद्रकुमार गुज्राल पर दबाव डालने के लिए मैं और बहुत सारे लोग गएते दिगली उस समय में इलावाद में रहता है और ये कहने के लिए कि मत आने दो इसको क्योंकि ये ही वो है जिसमें जलियाँ वाला बाग कांड करवाया था इसी रानी के आदेश पर गोली चली थी और डायर ने हजारों लोगों के उपर गोली चलागी जिसमें से सेपड़ माले थी तो इंदरुकुमार गुजरानी ने टका सा जवाब दिया था कि मैं ये नहीं रोख सकता वो आएगी तो स्वाधत ही करना है उसका वो आई पूरी भारत सरकार उसके स्वाधत में लगी वो राई गई अमरतसर गई और जखे हुए मन जखम हमारे जो उसमें कुरेदे वहाँ जाके और उसमें अख़वारों में सेपमें दिया कि मुझे नहीं लगता कि जलियां वाला बात में कुछ गलत हुआ जब कोई राजा होता है और कोई प्रजा होती है तो कई बार प्रजा के ऊपर धंड देना पड़ जाता है तो हमने कहा बात कतुम होगा अब आप ममेशा उसको याद करते रहें ये आपकी प्रॉब्लम है मेरी नहीं ये उसका अमरत सर के पत्रकारों को दिया हुआ पहिमन था ये छपा आख़वारों है हम लोगों को इतना गुस्टा आया हमने कहा कि ये इंद्रुकुमार गुजराल का मूँ काला करेंगे तो पुलिस को भनक लग गई और हम लोग सब अरेस्ट हो गए वरना हम मूँ काला करने के लिए ही जा रहे थे उसके दिल्ली में कि ऐसा हराम पूर प्राइम मिनिस्टर है जो देश की इज़त और सम्मान को दाउं पे लगा के रखा अब इंद्रुकुमार गुजराल डिटाय है अब हम उनको मिलते हैं कभी भी दिल्ली में वो मुझे कहते हैं कि आप भी प्राइम मिनिस्टर हो जाओगे तो यही करोगे आप भी कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि कानून से हम बने हुए है वो कानून वो ही है, इंडिया इस ओन लीज तो मैं कहते हूं, खुल के रहो इसको देश में तो कहते हैं नहीं कहते हैं क्यों नहीं कह सकते बगावत हो जाएगी तो हो जाने तो बगावत 877 में होई थी और एक बगावत हो जाएगी कम से कम दूद का दूद पानी का पानी तो हो जाएगा ये अदकचरे हम लटके हुए तो नहीं रहेंगे उनका इतनी हिम्मत किसमें है आज ये है अब हमारे याँ इतनी खराबी है इस लेवल पे कि सुप्रीम कोट का कोई जज हाई कोट का कोई जज ऐसा कोई फैसला दे जिसका कानून भारत में ना हो तो हमेशा वो लंदन के फैसले कोई आधार बना के जजजमेंट देता मान लो कोई फैसला देना है सुप्रीम कोट को उसका कोई कानून हमारे देश में नहीं तो आधार फिर लंदन से मंगाया जाता है कि वहाँ का कोट क्या कहता है उसको बेश करके यहाँ जजमेंट दिये जाते है और इसी कारण कोई भी कोट जजमेंट अंगरी जी में ही रता है बले हो गुजरात में चले या के रगुजरे इस्तमतब तो यह हो गया अमेरिका से भी हम बड़े जुच चला रहे है कि हम पाँ जा जा रहे है यह नेताओं से पूछने की ज़रुवत है पंदर अगस्त मनाते हैं हर्हान तिरंगा जंडा फेराते हैं 26 जर्वरी मनाते हैं बच्चों कुकारा का लड़ू खाने को आजा वो लड़ू ही है बाकी कुछ में वो आजा दी वाजा दी तो सब कही रखी हुई है क्योंकि एक काम हम ऐसा नहीं कर पाए वो कर देंगे क्लेम किसी दिन तो आप क्या करेंगे मान दीजे अभी उन्होंने क्लेम नहीं किया क्योंकि उनको मालूम है कि उनके देश में जो कुछ वो चाहते हैं वो हो ही रहा है जो कुछ बिटिश चाहते हैं वो ही तो हो रहा है इस देश में तो अगर मान लो वो ये तैय कर लें आज क्योंकि उनकी पॉलिटीकल उनको लगता है कि भारत को अभी हैंडल कर नहीं सकते क्योंकि फिनेंशली बहुत कमजोर है 1947 में भारत उन्होंने छोड़ा तो इसलिए नहीं छोड़ा कि उनके दिल में हमारे प्रती सर्भावना थी इसलिए छोड़ा कि Second World War में इतनी पिटाई हो चुपी थी उनकी कि भारत को साथ रखना उनके लिए संभव नहीं था तो हमारा भी 99 साल पूरा होगा तब जाके कोई फैसला होगा तब तक तो यह पर्दा ही पड़ा हुआ हिंदुस्तान की नेता बात नहीं करना चाहते इस सब्सक्राण का जो बहस होगा था दस साल पहले से चाहुआ होगा कि कैसे ट्रांसफर पावर होगा चाहना में जाएगा कि उसका इंडिपेंडेंड़न्स रहेगा इस सब्सक्राण के लिए मेरी बहुत दिल की इक्षा है कि कोई ऐसा चैनल प्राण के लिए मेरी बहुत दिल की इक्षा है कि कोई ऐसा चैनल मुझे मिले जो फ्री हैंडे तो वो सब डॉकुमेंट्स में चैनल पे दिखाना चाहता है या तो भारत सरकार गिनाई करें कि ये डॉकुमेंट्स जूटे हैं तो ब्रिटिश गवर्मेंट के सामने हम बात करें कि आपके या रखे हुए अगर डॉकुमेंट्स जूटे तो आपको ये जूटे है किया दा ना आस्ता चैनल से थोड़े दिन उनके ये कुछ डॉकुमेंट्स दिखा है उन्जी में उनको पसीना आ गया एक छोड़ा सा डॉकुमेंट्स मैंने दिखा दिखा दिखी कॉंग्रिस की स्थाफना कैसे हुई थी तो उसी में वो खिरीद भाई को इतनी तक्लीप होगे उनका राजी भाई आपका तो कोई ना बीवी है ना बच्चा मेरे तो बीवी बच्चे है मेरे ये लाइसेंस कैंसल होगा तो मैं तो सड़क पे आ जाओंगा आप क्रपया करके इतनी खटलपनाक और विस्पोटक चीज़ है मत दिखा लिए आप कुछ ऐसी बातें करिए जैसे राम देउजी करते है यो प्राणायाम, धर्म, ध्यान, समाधी, धारना, ये है दोस्तों सौमार से मंगलवार में पहुंच चुके हैं गाजीजी का कल बलसार कॉलेज, धरंपूर कॉलेज में तो प्रोग्राम है मुझे कादर खर्वाली विमारी है, राप तो दिखता नहीं, इन तो बलसार सेफ लिगाना है ये राश्टर की संपती है, चोड़दार तालियों में गुजरी बार गौती में आप दुराएंगे, अश्टरा मारा में लिगाएं तोड़े नहीं है, तोड़े गए है तोड़ना विलकुल अलग बात है, तो उनका किसमे तोड़े हैं वो समाविल लादेन में तो मैंने काई, वो समाविल लादेन की इतनी अवकात नहीं है कि वो दो टावर तोड़ पाए अगर उसकी इतनी अवकात होती तो वो अमेरिका से छुपते हुए कही गुफाओं में, कंदराओं में नहीं रह रहा होता वो सारी दुनिया के सामने ताल ठुपते ख़ड़ा होता तो फिर एक पत्रकार है इंडियन एक्सप्रेस के जो नागपूर के कर्स्पंटेंट है ब्यूरो चीफ है उन्होंने का आप किसके बारे में कहना चाहते है तो मुझे लगता है कि ये दोनों टावर जॉर्ज बुशने ही तुड़वाए होंगे या अमेरिका की सरकार ही इसमें शामिल होगी तो अख्वार वाले परेशान होगे क्या बात कर रहे हैं आप मैंने का मैं बात कर रहा हूँ तो गंबीरता से कर रहा हूँ भले धीने कह रहा हूँ लेकिन गंबीरता से और द्रणता से किने लगे कोई प्रूफ कोई डॉकुमेंट मैंने का प्रूफ और डॉकुमेंट अभी नहीं है क्योंकि सबेरे टावर टूटे हैं और शाम को आप बात कर रहे हैं थोड़ा मुझे समय दे दो तो मैं वो भी आपके सामने प्रस्तुत कर दूँगा तो कोई आधार बता दीज जिससे आप ये सोच रहे हैं तो मैंने का मेरे पास इन पुराना डॉकुमेंट है वो दिखा देता हूँ वो 1941 का एक डॉकुमेंट है और 1941 में आप जानते हैं विश्यूत चल रहा है जो 1949 से शुरू हुआ है और 1941 में अमेरिका के पल हारवर नाम के एक पानी के जहाज के जहाज के अग्डे पर जापान में बम गिराई थे सारी दुनिया जानती हैं लेकिन वो बम 1950 में जाकर पता चला कि दो अमरीकी पाइलटों ने गिराई थे जापान का नाम लगाया था वो बम अमेरिका ने ही गिराई थे अमेरिका के ऊपर और जापान का नाम लगा दिया क क्योंकि इक्तानिस के युग्द में जिस समय की ये घटना है उस समय जापान हावी था। क्योंकि आप जानते हैं जर्मनी और जापान दोनों एक दूसरे के साथ में थे। और ब्रिटेल और दूसरे देश रशिया वगेरा ये एक तरफ थे। एक मित्र देश है दूसरे शत्र देश है तो जापान और जर्मनी ऐसा लग रहा था कि योजीत जाएंगे। और जापान जर्वन इतनी ताकत से मदद कर रहा था कि डर ये पैदा हो गया था कि हिटलर साइब दुनिया का राजा बन जाएगा तो हिटलर को दुनिया का राजा बनने से रोकना है और जापान को तोड़ना है इसके लिए अमेरिका ने जापान पर एटम बम गिराने की योजना बनाई थी लेकिन वो एटम बम जापान पर गिराये जाएं तो उसके लिए कोई तो आधार होना चाहिए दुनिया को बताने कहिए कि हम जापान पर बम क्यों गिरा रहे हैं तो अमेरिका ने ये ख़वर फैलाई कि जापान ने परल हारवर पर अटेक किया है, लिहाजा हम जापान पर अटेक करेंगें। और इस आधार पर जापान पर दो एटम बम गिरा दिये, जिसमें नौ लाख जापानी तो एक ही दिल में मर गए थे और करीब करीब 90 लाख से जादा पिछले हैं, पचास सालों में मरे हैं। लगेगा वो सब कैलकुलेशन मैंने लगाया, तो पता चला कि कम से कम 440 बम होने चाहिए, तब जाकर वो 8.4 सेकंड में गिरेगा, और वो 440 बम हर फ्लोर पर 4 बम होने चाहिए, और उनका कनेक्शन किसी मदर बम के साथ होना चाहिए, मदर बम ब्लास्ट होते ही 440 बम एक स तो ये जो पहन और टेलर थे, इन्हों ने कहा कि हम आपके कैलकुलेशन को क्रॉस वेरिफाइब करें, मैंने का यस करो, तो उनने का फिजिक ये चिजी प्रोफेसर को मदद ले, मैंने का लो, फिजिक के जिन फॉर्कुलेशन के आधार पर मैंने ये कैलकुलेशन किया है, वो मैंने बेज दिये, वो बिचारे दोनों पत्रकार साड़े तीन साल लगे रहे, साड़े तीन साल के बाद उनको सौ से जादा फिजिक्स प्रोफेसर्स ने कहा कि इस आर अर बेस्ट एंड करेक्ट कैलकुलेशन किया 8.4 सेकेंड में 330 मीटर की टॉवर को गिराना पड़े तो इतना RDX चाहिए, इतना GLUTONE चाहिए जो RDX के साथ मिक्स करने वाला केमिकल है, वो चाहिए और 440 बम अगर होंगे तो ये हो जाएगा, तो मैंने का अभी मिस्टर पेन और टेलर ठाप इस एंगल से देखेंगे इस पूरे एपिसोड को, तो उनका लगता तो ऐसा ही है, लेकिन सबूत नहीं है, मैंने का सबूत भी मिल जाएगा, कोशिश करिए, कोशिश करिए, बिचारे दोनों कोशिश करते रहे, कोशिश करते रहे, कोशिश करते करते उनके हाथ में, कुछ 50 से ज़्यादा सबूत आए, उन्होंने मेरे पास भेजे, वो मैं आपको दिखाने के लिए लाया है वो सबूत आप देखेंगे तो आपको तुरन समझ में आ जाएगा कि प्लेन के क्रेश में टॉटा प्लेन का टक्कर ही नहीं हुआ टॉबर में तो आप बोलेंगे हमने तो देखा प्लेन आया और उसमें घुज गया हमने तो देखा वो सिनेमा की ट्रिक फोटोग्रेफी है जिसमें आपने प्लेन को घुसे हुए देखा रियलिटी में क्या हुआ है वो अभी आप यहां देखेंगे प्लेन आया तौबर के नस्दीक और ऐसे डायू लगाके निकल गया उस प्लेन को चलाने वाला जो पाइलेट ओवीजर था उसका इंडर्विव है साथ मिनट का मेरे पास उस इंडर्विव में उस पाइलेट को पूछा गया आप उस दिन सौर्थी में थे, सौर्थी मीने फ्लाइट में थे उसने का येस आप कौन है दूनोंने का American Air Force का pilot officer हूँ आपका काम क्या है तो उसने का fighter plane उड़ाने का मेरा काम है तो 11 सितंबर 2001 को आप कहा थे तो उन्हें का नियोर्क सिटी पर उड़ा था तो क्या ख़़ रहे थे तो plane उड़ा रहा था, क्यों उड़ा रहे थे तो हो कहता है कि उस दिन हमारा ड्रिल था ड्रिल समस्थे युद्ध का अभ्यास युद्ध नहीं है, युद्ध का अभ्यास उन्होंने का हमारा ड्रिल था, कितने गंटे का तीन गंटे का ड्रिल था, टाइम क्या था सुबह 6 बजे से 9 बजे तर तो सुवब छे से नौ बजे आप जब ड्रिल कर रहे थे तो आपके साथ और कितने प्लेन थे तो उसने का कि 182 प्लेन थे पूरे अमेरिका में ब्रिल पर थे हम मेरा प्लेन नियॉयोर्क से इंट कर पाएं जहां से हम इतको मदद कर पाएं हम वो आत्मी को अगर मतलब अपने ने दोता स्कूनगगा है और राजियों दिश्कित जिए जित के लिए मैं कहूँगा कि हो गई है पीर परवत से हो गई है पीर परवत से अब पिखलनी चाहिए इस माले से अब गोई गव्ला करनी चाहिए सिर्फ हंदामा खडा करना मेरा बक्सक नहीं मेरी कोशिस है यह मेरे सीने में न सही, तेरे सीने में सही, तेरे सीने में सही, वो कहीं भी आए, लेकि आज़ा दिए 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 आज़ा दि मैं स्वामी विलेकानन्द गुरुपुल के चैर्मेन से वहिंश्वाइद पढ़्यादी को भरन्ति करता हूँ कि वह आए और आज का मौका एकदम आपके लिए अप्रोप्रियेट है आप आएं और आप दिनका स्वागत करें शाब जैसे तबह में आप में से कई लोगों को शायद याद होगा कि मैंने कुछ ऐसी बाते कहीं थी जो उस समय आपको अटपटी लगी होंगी लेकिन आज बो देश के सामने सच्चाई के रोप में है उधारन के लिए मैंने वापी की जन सवा में दस साल पहले कहा था कि कु प्रधान मंत्री बनेंगे और आज आपकी आठों के सामने हैं जिस समय मैंने ये बात कही थी 1998 का साल था मनमोहन सीन के बारे में बस इतना था कि वो वित्यमंत्री पत से नीचे आ चुके थे और नरसिमाराओ की सरकार जा चुकी थी अटल बिहारी वाज़केजी की सकार काम क कर रही है तो किसी को अंताजा नहीं था कि मनमोहन सीन वित्यमंत्री रहकर फिर प्रधान मंत्री बनेंगे मैंने जिस आधार पर ये कहा था वो एक दस्तावेज था जो मेरे लैप्टॉप में अभी भी पड़ा है भारत सरकार को विश्व बैंक का पत्र आया था वो पत्र म भारत में कानूर बना कर करियान वयन कर सके तो इसके लिए उनको वित्यमंत्री बनाय गया था और बाद में उनी को प्रधान मंत्री बनाय गया आपको माहन शिलमती सोनिया गान्वी ने मनमोहन सीन जी के लिए रास्ता छोड़ा था और वो सब कहानिया आप जानते हैं एक बारत की आठ प्रयोक शालाओं में ये सिद्धि कर दिया कि Pepsi Coke जहर है और Toilet Cleaner है और जो 1998 में में बोल कर गया था वो भारत की संसत में बोला गया केस को बंद कर देना चाहिए तो संसत्ती केंटी इनने प्रप्सी कोग को बैंग गिया राज्य सभा, लोक सभा में और भारत के कल बुख्य मंत्रियों ने college की केंटी को बैंग गिया है इसमारे बुरारी बापू भी यह कह देते हैं, शंकराचारी जी यही कहते हैं, घंडा बत्लब टॉलेक्टी में, तो मुझे बहुत खुशी है कि एक बहावरा चला और वो पूरे देश की जुवान पर छागे, आप तो बच्चे बच्चे कहते हैं घंडा बत्लब हाई देगी, आज मैं कह रहा हूँ, तीन साल बहरा आप उसे होता हुआ देखेगे, तो भी दस साल पहले कहा था, वो पिछले दस साल में होता हुआ, आपने देखा, मैं कुछ दस्तावेज आपको दिखाने के लिए लाया, यह जो लेक्टॉप है और एंसीडी प्रोजेक् हाँ, आज से 108 साल पहले, 108 साल पहले स्वामी विवेका निर्जी शिकागो गए थे और वहां की धर्म संसत में जो कुछ उन्हों ने बोल दिया, वो अमेरिका के लिए एक तरह से धमाके जैसा था, ऐसा लगता था कि स्वामी जी ने कोई बं पोड़ दिया वहां, क्योंकि अमेरिका के सारे प्रोफेसर, फिलोसफी के, उनके धर्म गुरू सब परिशान हो गए थे, और स्वामी जी के पीछे अमेरिका के लोग इतने पागलों की तरह से पढ़ गए थे, कि अमेरिका गए थे वो एक व्याख्यान देने के लिए, फिर 20 व्याख्यान उनके अमेरिक का के अलग-लग विश्यु विद्यालियों में हुए थे। वैसा ही एक धमाका अमेरिका में, लगबद 107 साल के बाद हुआ था, 11 सितंबर 2001 को, ये कुछ कोई इंसिडेंट है, स्वामी जी ने 11 सितंबर 1835 को एक धमाका अमेरिका में किया था भारत की करव से इसी अमेरिका में 11 सितंबर 2001 को एक और धमा का हुआ था जिसमें अमेरिका के दो टॉवर टूटे थे ये दोनों टॉवर टूटे आप सबने देखा मैंने भी देखा जिस दिन ये टॉवर टूटे थे मैं उस दिन मीडिया के साथ बात करता था तो अखवार वालों ने मुझसे पूछा था कि राजी बाई आपका क्या मानना है ये अमेरिका में दो टॉवर टूट गए घटा सवेरे की है साड़े आठ से पॉने नौ के बीच की है और शाम को तीन साड़े बज़े अकवार वाले सब आ गए और कहने लगे आपकी प्रतिक्रिया चाहिए तो मैंने उस समय यह कहा था कि मुझे ऐसा लगता है ये टॉवर टूट वो भी चित्की की कॉपी मेरे पास है जिसमें वो यह कह रहा है कि हमें बहुत दुख है कि हमने आपके देश उपर दो एकम बम गिराए वास्तम में आपने परल हारवर पर अटेक नहीं किया था वो अटेक की योजना C.I.A. के द्वारा बनाई गई और करियानवेद की गई थी लेकिन हम मजबूर थे आपको जर्मनी से दूर करना चाहते थे इसलिए आपको तोड़ना हमारे लिए आवश्क हो गया था तो हमने बहाना बनाया था कि परल हारवर पर अटेक जापान ने किया है इसलिए अमेरिका जापान पर अटेक करे ला वास्तम में आपने पर लाहर पर पर अटेक नहीं किया था दुनिया को हमने जो फोटोग्रेफ जारी किये थे हवाई जहाद से बम गिराते हुए वो फोटोग्रेफ में जापान के दो नागरिकों को पाइलेट की सीट पर बान कर बिठाया हुआ था साथ में अमेरिकन्स बैठे हुए थे और दुनिया को चिठी और फोटो दिखाएगे कि देखो ये जापानी है जो बम गिरा रहे वास्तम में वो अमेरिकन्स में गिराए थे इसमें आपके देश का बहुत लुकसान हुआ है हम आपके लुकसान की भरपाई कर चुके हैं हम आपको मदद दे चुके हैं आगे भी देते रहेंगे लेकिन अब मैं ऐसा लगता है कि आप से हम माफी माँग लें छमा माँग लें आगे के संबन्द अमेरिका और जापान के अच्छे बनाने के लिए मैं योजना प्रस्तुत करता हूँ और वो योजना ये है कि अगले 100 साल तक अमेरिका जापान की सुरक्षा करेगा और जापान के लिए आर्मी की कभी भी जरूरत पड़ेगी तो अमेरिका अपनी आर्मी देगा आप क्रपया हमें उसके लिए माफ करें तो कभ गिरेगा और ऐसे गिरेगा तो कभ गिरेगा अगर प्लेन की स्पीड वायू में ध्वनी की स्पीड से जादा है अवाज की जो गती है न हवा में सांड स्पीड अगर प्लेन की स्पीड सांड की स्पीड से जादा है तो टौबर उसी दिशा में गिरेगा उस टौबर को गिरा देगा कोई भी टौबर ऐसे नहीं गिर सकता आपको याने दोनोगा टौबर ऐसे करके गिरे थी ऊपर से नीचे धर, धर, धर और seconds में मैंने time calculate किया क्योंकि वो video मैंने मंगा रखा वो मैं आपको भी दिखाऊंगा CLN की जो library है उससे मैंने video मंगाया tower के गिरने का exact north tower 8.4 second में गिर गया 8.4 second में पूरा डडडडडडडडड गिरता चला जैसे rate का महिल 8.4 second में 110 मंजिल का tower कब गिर सकता है जब उस tower को अंदर से blast किया जाए किसी bum के द्वारा और वो bum एक न हो tower के हर मंजिल पर bum लगाया गया हो और सारे bum एक साथ blast करें तो 8.4 second में 110 10 मंजिल का tower के रेगा एक मंजिल की सामन उचाई आप मालें 10 feet 10 feet का मालें 3 meter तो 3 meter की एक उचाई है एक मंजिल की तो 110 मंजिल की और 110 मंजिल में 3 का गुणा करें